नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPSC 2020 का जो प्रीलिम्स का पेपर आया था, इस वाले वीडियो में उसकी डिटेल्ड जो है एनालिसिस करी गई है। हर एक क्वेश्चन को डिटेल्ड समझाया गया है, कैसे आया, कहां से आया और आगे किस तरह से जो है पेपर आ सकता है 2021 में। पुराने सालों में क्या जो है पैटर्न रहा है, किस तरह से UPSC ने अपने पैटर्न में धीरे धीरे जो है चेंजेस किए हैं और किस तरह से जो लेटेस्ट पैटर्न बन रहा है, इस सारी पूरी डीप एनालिसिस दी गई इस वाले वीडियो में। UPSC के लिए हमारा फुल तैयारी करने के लिए एक पेड ग्रुप भी अभी स्टार्ट हुआ है पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस से। फाउंडेशन कोर्स है, इसमें आपको प्री का सब कुछ बताया जाएगा, प्लस इसमें डेली टास्क दिया जाता है, आंसर लिखने के लिए दिया जाता है, कई लोग लिखते हैं, प्लस उसमें जो है मेंस का बेसिक क्लियर किया जाता है। मेंस का और प्री का जो कॉमन है चीजें वो सारी तो कवर की जाती हैं, मेंस का भी बेस बना रहे हैं, डेली टॉपिक दिया जाता है, पूरा डिस्कशन यहाँ पे होता है, मतलब जब तक आपका डाउट रहेगा तब तक आपको सारे जवाब दिए जाएंगे। कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज है, ऐसा इंडिया में कहीं भी नहीं होता है। टेस्ट सीरीज हर दस दिन में होता है, लगातार अपडेट होता रहता है। अगर आप इसको ज्वाइन कर लेंगे सब कुछ इसी में मिल जाएगा और इसी की जो है पूरी की पूरी तैयारी हो जाएगी। ऑल the best है, जय हिंद। UPSC के लिए अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, एक बार इस वाले ग्रुप को ज्वाइन करके देखिए और जो चीज बताई जाए बस उतना कर लीजिएगा। आप आराम से जब देखेंगे, जब प्रीलिम का पेपर देके आएंगे तो आप खुद बताएंगे। ऑल the best है, जय हिंद।
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष थोड़ा लेट सही लेकिन बहुत ही ज्यादा जरूरी UPSC प्रीलिम्स 2020 का जो जीएस पेपर वन था, नहीं कि पेपर वन, उसका एनालिसिस करेंगे हम लोग बिल्कुल विस्तार से। और हमारा फोकस ये रहेगा कि अब आगे कैसे पढ़ा जाए और कैसे इसकी तैयारी कर सकते हो अपनी हिस्ट्री से। हिस्ट्री क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। इस तैयारी के, के लिए बहुत ज्यादा जरूरी कौन से टॉपिक है, कैसे पूछता है, कहां इंटरलिंकिंग करनी है, कहां कहां टॉपिक में क्या जरूरत है, कहां ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछता है, सारा एक एक क्वेश्चन में मैं आपको बताऊंगा कि यहां पे इसने तिकड़म भिड़ाई क्या है, ठीक। और आपको तैयारी में कैसे करना, आप लोग चाहो तो एक अपना रजिस्टर, जैसे मैं हमेशा आप लोग से कहता हूं ना, रोज करंट अफेयर सुबह छह बजे में मैं बोल रहा हूं वाली चीजें आप लोग देखना, आप कितना कनेक्ट होंगी वाली सारी चीजें जब आप UPSC के ऑफिशियल पेपर से आप मिला पाओगे कैसे क्वेश्चन वहां पे पूछ रहा है, ठीक है। और इसमें देखिए कई सारे सबको डिटेल और बिल्कुल एक एक क्वेश्चन सब लोग ने समझा चुके हैं, तो यहां पे हम लोग इसको थोड़ा सा शॉर्ट करते हुए पूरा पूरा जो है क्या आगे की रणनीति है उस पर ध्यान रखेंगे, ठीक। ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए उससे पहले कुछ जो जनरल व्यूज हैं ओवरऑल जो चलेंगे उनके बारे में समझ लेते हैं। क्या कठिन था पेपर? हाँ बिल्कुल था, कई लोगों को लगा भी होगा। कठिन इसलिए था क्योंकि कई सारे इंटरप्रिटेशन बेस्ड थे क्वेश्चंस, आप डायरेक्टली उसका आंसर नहीं निकाल सकते। और यही होता ही है, UPSC आपको वहां पे सोचने पे मजबूर करेगा और आंसर आपको डायरेक्टली नहीं आ पा रहा, तो आप लोग अभी जो सोच रहे होंगे कि पता नहीं क्या आंसर होगा क्या नहीं होगा, कई सारे आंसर तो पूरी प्रक्रिया पूरी होने के बाद UPSC को दी देगा, ठीक, अगले साल। तो अब देखिए, अब हाँ क्या कंफ्यूजिंग ऑप्शन थे? बिल्कुल थे, ठीक है। स्थैनिक यानी कि स्टैटिक पोर्शन से कैसा आया, स्टैटिक पोर्शन से कैसा आया आपका भाग आया था? बिल्कुल आया था। अगर आप हिस्ट्री उठा लो, मॉडर्न हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, मैं आपको बता रहा हूं ये बहुत ही इजी आए थे वाले क्वेश्चंस।
यहाँ तक कि ज्योग्राफी, और ज्योग्राफी में मैं जो अभी पेड ग्रुप में हूं, वैसे भी रोज सुबह छह बजे चिल्ला चिल्ला के आप लोग से कह रहा हूं, मैप बुक रखो, मैप बुक रखो। अभी आपको दिखाऊंगा मैं कि क्या जरूरत है, कितनी ज्यादा जरूरत है, ठीक। एग्रीकल्चर से क्वेश्चन पूछे गए, बिल्कुल पूछे गए। BSc आपको, लेकिन उसके लिए कई सारे क्वेश्चन में मैं मानता हूं कि BSc एजी होना जरूरी है आपको, मतलब BSc आपका एग्रीकल्चर से, लेकिन कई जगहों पे ऐसा भी उसने ऑप्शन में खेल, खेल करता है या फिर हिंट देता है कि आप कर सकते हो, कहीं पे ऑल दे देगा, कहीं पे बिल्कुल ही गलत चीज बोल देगा, ठीक। तो आप लोग उससे भी डिराइव कर सकते हो एलिमिनेशन मेथड से, ठीक। कोई जरूरी नहीं कि आप देखो UPSC का ये बात तो माननी पड़ेगी कि जो क्वेश्चन होते हैं पांच छह स्टेटमेंट कहीं पे दे देगा, कुछ दे देगा, तो वो एक क्वेश्चन जो है कई सारे आयोग के जो क्वेश्चन होते हैं उनके जो है पांच छह क्वेश्चन के बराबर होता है, ठीक। अब यहां पे क्या है कि आपको UPSC में अगर यहां पे करना है तो भले ही आप किसी और भी आयोग की तैयारी कर रहे हो या फिर ना कर रहे हो, आपको इन छह में से मान लो तीन फैक्ट आपको पता है, ठीक, तो आप उसको एलिमिनेशन मेथड के थ्रू निकाल सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑलरेडी अभी पेड ग्रुप में दे दिया आप लोगों की कैसे आप लोग को करना होता है एग्जाम में बैठकर, वहां पे कैसे हीट ऑफ the moment से आपको निपटना है, पहली रीडिंग में कैसे क्या कौन से क्वेश्चन करने हैं, सेकंड रीडिंग में, थर्ड रीडिंग में, ठीक। साथ ही साथ बैकग्राउंड क्वेश्चन आपके करंट अफेयर जो रहता है उसको आपने अगर बैकग्राउंड हंटिंग करते हुए नहीं पढ़ा तो बड़ा दिक्कत हो जाएगी, साफ बात है। अभी आप समझेंगे इसको पूरी विस्तार से। Basic subject needs higher basic understanding. अब जैसे हम लोग फाउंडेशन बेसिक बिल्डिंग एक्सरसाइज करते हैं, उसमें मैंने बताया हुआ है आप लोग का हर एक सब्जेक्ट का अलग अलग कराते हैं, तो उसमें कैसे आपको बेसिक वाला एक मोस्ट रेलेवेंट सोर्स को ही पढ़ना है, उसको दस बार पढ़ना है। हर बार आपका पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी बार जो है उसकी अंडरस्टैंडिंग और डीपर होती जाएगी, समझो। और वहीं जब कर लोगे आप तभी आपका जो है आप एग्जाम में, क्योंकि वहां पे सोचने मजबूर करेगा, जब तक आप ऐसा तैयारी नहीं करोगे, एक ही चीज को दस जगह से पढ़ोगे तो फिर दिक्कत है, ठीक। लिमिटेड सोर्स रखो, सारे जो है इस वीडियो में आपको मैं बता दूंगा, वैसे मैं बता चुका हूं लेकिन ये वाला वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में करंट अफेयर जो आया है भैया 2018-17 तक भी पूछा है उसने, UPSC ये काम करेगा, ये करेगा, उसको अपनी ईगो सेटिस्फाई भी करनी है, उसको अपना बताना है कि वो कितना बड़ा जो है आयोग है, सबसे बड़ा आयोग है, ठीक। Basic book, official sources, one good newspaper और रिमूव the grey areas, ये तो तीन चीजें समझ गए हो गए। अब चौथी चीज है ग्रे एरियाज, या तो भैया ब्लैक रखो और या फिर व्हाइट रखो। व्हाइट मतलब सब कुछ समझ में आ गया, ब्लैक मतलब कुछ नहीं समझ में आया। इन दोनों में अगर आप हो तो, तो सही है किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में, लेकिन अगर आप ग्रे एरिया में हो तो आप क्या है कि आप करोगे गेस, और गेस जब आप करोगे मतलब कैलकुलेटेड रिस्क भी नहीं, इंटेलिजेंट गेस भी नहीं, कुछ नहीं, आप सिर्फ गेस करोगे कि ये लग रहा है बस, और वहां पे निगेटिव मार्किंग आपको खा जाएगी। और एक चीज बता दूं, कई लोग की कैलकुलेशन के लिए अगर एक क्वेश्चन सही करने के लिए जो है आपका सही होने पर दो मार्क्स मिलते हैं, तो एक क्वेश्चन के गलत होने पर लोग खाली क्या जोड़ते हैं, पॉइंट सिक्स सिक्स। नहीं, आपका ये भी तो चले गए मार्क्स, ये क्यों नहीं जोड़ रहे हो, दो मार्क्स भी गलत हुए। जब आपने एक वाला क्वेश्चन किया है तो दो मार्क्स के लिए किया था ना, तो वो भी नहीं मिला और ये भी कट गए, तो 2.66 कम होते हैं, ठीक। तो चलो कर लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन। देखो यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि क्या कृषि में, कि अब देखना पहले क्वेश्चन, अच्छा ये सेट सी है, सेट सी है यहाँ पे, ठीक, पेपर वन। अच्छा देखो पहली लर्निंग, किसी के पास जिसके पास सेट सी आया होगा उसको पहले कुछ क्वेश्चन बड़े खतरनाक मिले होंगे, तो आपको यहाँ पे रोने नहीं लगना है, आगे और अच्छे क्वेश्चन आएंगे जो आपको आराम से आते हैं, उसमें आखिरी में इजी क्वेश्चन थे। तो ये सब देखो सब्जेक्टिव होता है, अगर किसी ने पीछे स्टार्ट किया होता ये वाला सेट तो उसको इजी लगता। तो ऐसा है कि आपको 100 में 100 क्वेश्चन नहीं करना, इवन खुद भी क्योंकि जहां तक आयोग के कई सारे एग्जामिनर अलग अलग बैठ के सब अलग अलग क्वेश्चन देते हैं, उनको सम्मिलित करके फिर सौ क्वेश्चन बनाए जाते हैं। तो कोई एक एग्जामिनर भी ये दस सौ के सौ क्वेश्चन नहीं कर सकता है, तो आप कैसे आप सोच रहे हो कि आप कर सकते हैं।
तो आपको जब करना ही अस्सी से पचासी परसेंट है मुझे लगता है, अगर बहुत ज्यादा इजी पेपर है तब भी, और बहुत ज्यादा अगर टफ भी है तब भी पचहत्तर से सत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन से कम नहीं करने, सीधी सी बात है, ठीक। तो आप ये समझ लो कि अगर सी सेट में थे और पहले कुछ क्वेश्चन टफ भी आ गए तो आपको भयभीत नहीं होना है, ठीक, आगे करना, थोड़ा सा इमोशनल अपना जो है कंट्रोल रखना है वहां पे, ठीक। फर्टिगेशन है, फर्टिगेशन क्या होता है? फर्टिलाइजर प्लस सिंचाई, इरिगेशन, और इसको पानी में जो है न्यूट्रिएंट मिला के कर देते हैं, उसी से रिलेटेड है, ठीक। अब कई लोग को ये वर्ड ही नहीं समझ में आएगा तो आप कर नहीं पाओगे। इसी से रिलेटेड यहाँ पे जो है इन्होंने क्या किया है कि आपका जो ये बताया कि अच्छा ये डिफिकल्टी लेवल हाई हो सकती है अगर किसी को ये चीज नहीं पता है तो। ये हाई, लो, मीडियम, इजी, ये डिपेंड करता है आपकी लेवल ऑफ तैयारी पर भी, ठीक। और हो सकता है कि ये जो, अगर जैसे आपने जो मैंने गाइडेंस दिया था उसके हिसाब से अभी यहाँ पे अगर आप करते चलोगे तो आपको ज्यादातर चीजें इजी और मॉडरेट लगेंगी, कुछ क्वेश्चन तो हार्ड रहेंगे या रहेंगे, उनकी बात अलग है, ठीक। अब देखो यहाँ पे क्या है कि उन्होंने पूछा फर्टिगेशन के एडवांटेज बताओ, ठीक, मतलब पॉजिटिव बताओ, ठीक है ना। तो कंट्रोलिंग the alkalinity मतलब आपकी क्षारीयता के नियंत्रण कर सकते हो आप। इसमें ऑप्शन आपका सी सही है, दूसरा वाला गलत क्यों है? क्योंकि यहां पे लिखा हुआ है एफिशिएंट एप्लीकेशन, रॉक फॉस्फेट और सभी अन्य, ये जो सभी एब्सोल्यूट वर्डिंग वाले होते हैं ना, ये 99% रॉन्ग होते हैं, सभी वाले हो जाएंगे। तो आपको मान लीजिए दो गलत मिल गया, अब आप देखना दो वाला जो है गलत है तो सिर्फ एक दो इसमें ही नहीं है, सी वाले में, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। ट्रिक्स भी मैं एलिमिनेशन मेथड भी ये सारा कुछ इसमें समझाऊंगा, एक एक चीज चलते रहना, ये थोड़ा सा मतलब डीप अंडरस्टैंडिंग चाहिए इसके लिए, ठीक। इसी में आगे बढ़ लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे मिनरल्स, अब ये मिनरल की जो वेबसाइट पर आपकी ये वाली वेबसाइट का लिंक देखिए मैंने दे रखा है, ज्योग्राफी सब्जेक्ट से है, ठीक, आपका मिनरल की। अब इसमें क्या है, डेटा है। अब कई लोग मैं पीछे देख रहा था कि सर ये पूछते हैं क्या सारा डेटा याद करना है, नहीं, मैं कहता हूं उसमें आप विश्लेषणात्मक आपका एनालिटिकल माइंड रखो कि भाई सबसे ज्यादा कौन सा है, कोई क्लासिफिकेशन कर रखा है, ठीक है, कोई वर्गीकरण किया है, मान लीजिए जैसे यहाँ पे क्या पूछा गया मेजर और मिनरल का, ठीक, तो उसके अंदर देख लो कौन सा मेजर है कौन सा मिनरल है। अगर आपने एक बार ये एनालिटिकल माइंड से अगर ये डेटा देखोगे तो आपका, आजकल बिग डेटा की बात होती है या फिर बिग डेटा एनालिटिक की बात होती है, तो वो यही तो है, मीनिंगफुल बनाओ डेटा को, वही चीज करनी है, वही चीज मैं आपको रोज बता रहा हूं, ठीक। सुबह का छह बजे करंट अफेयर बिल्कुल मत छोड़ना, और दोपहर में मैं एमसीक्यू की सीरीज भी चालू करने वाला हूं ताकि आप लोग की जो है बिल्कुल ढंग से तैयारी कराई जा सके, ठीक। रोज जो है दस क्वेश्चन आएंगे उसमें, ठीक, आपको बैठ के उसको पढ़ना है, कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा कैसे करना है क्वेश्चन, वहां पे एग्जाम में भयभीत नहीं होना, बिना भयभीत हुए अच्छे क्वेश्चन करना है, वो सब सिखाया जाएगा उसमें, ठीक। तो अगर ये आपने इस क्लासिफिकेशन को ध्यान में दिया होता वर्गीकरण को कि मेजर और माइनर कौन सा, तो आप देखते हैं कि बेंटोनाइट जो है वो एक माइनर वाला है मिनरल, ठीक, और इसी वजह से जो है इसका डी ऑप्शन हो जाएगा, पहला वाला नहीं है। समझ में आ गया क्या करना है, आगे कैसे बढ़ना है, क्या चीजें, इस पे ज्यादा ध्यान है, इस चीज को आप लोग पढ़ लीजिएगा, बाकी मैं बताता चल रहा हूं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या है, ओशियन मीन टेम्परेचर। अब ये देखो 2018 का करंट अफेयर है, ठीक, और इसलिए थोड़ा सा ये इसकी डिफिकल्टी लेवल हाई मान सकते हैं आप लोग। और इसको इसमें देखो बी ऑप्शन इसका यहाँ पे सही है, पहला वाला बोल रहा है ओशियन मीन टेम्परेचर जो होता है वो 26 डिग्री सेल्सियस तक आइसोथर्म, ठीक। एक एक शब्द का मीनिंग भी आपको अलग अलग पता होना चाहिए बिल्कुल तरीके से, ठीक, क्योंकि वहां पे आपको आपको जब प्रीलिम्स में पढ़ोगे तो एक एक शब्द अच्छे से पढ़ना है। तो 26 डिग्री सेल्सियस आपका सेल्सियस का आइसोथर्म है, एक समान जहां पे टेम्परेचर उसको ऐसे नापते हैं, ठीक, which is एक मीटर है साउथ वेस्टर्न इंडियन ओशियन में, ठीक, इंडियन ये इंडिया हो गया, साउथ वेस्टर्न है तो पश्चिमी यहां वाले एरिया में आपका जो है यह है ड्यूरिंग जनवरी एंड मार्च तो इतना ज़्यादा टेम्परेचर और इतने तक, और जनवरी और मार्च के बीच में, आप समझ रहे हो? तो मतलब ये सर्दी के मौसम में थोड़ा सा तो अब अगर आप इसको थोड़ा सा दिमाग लगा के कई सारे कॉन्सेप्ट देखो खेलता है वो। आइसोथर्म पूछ लिया, लोकेशन पूछ ली, टाइम पूछ लिया, आपने फिर उसके बाद इसको मैच किया। इसलिए मैं आपका एनालिटिकल माइंड बनवाना चाहता हूँ, बनवाऊँगा, अगर आप मेरे साथ जुड़े रहे रोज तो ठीक? तो आपने देखा अच्छा इतना ज़्यादा टेम्परेचर और वो भी सर्दी उसमें। तो मतलब क्या, वैसे तो वाटर का देखिए एक स्पेसिफिक हीट का कॉन्सेप्ट होता है, लेकिन फिर भी जनवरी से मार्च के बीच में बोल रहा है तो आपका जो है करीबन जो ठंडा पानी है अक्टूबर के बाद से चालू होने लगेगा। तो और जो भी टेम्परेचर एक बार वाटर का बन जाता है वो बहुत जल्दी चेंज होता नहीं है, और यहाँ पे जो है आपका औसत वाला टेम्परेचर पूछ रहा है, तो ये आपको पता चल जाना चाहिए भैया गलत है। समझ में आई ना बात? देखो कैसे करना है, यही चीज आपको आगे लेके जाएगी, अन्यथा आप जितना ही पढ़ लो, एक मतलब होता है ना कि जैसे एक घोड़ा होता है उसकी आँखों के जो है इर्द गिर्द जो है वो एक बना देते हैं, वो सीधे देखता है और बस दौड़ता रहता है, तो वैसा नहीं करना है आपको। ये जो तरीका है ये जरूरी है, इसीलिए मैं इस पर एम्फेसिस कर रहा हूं। ठीक, आपका देखिए जनवरी से मार्च तक का फिर दूसरा दे रखा है, दूसरा वाला स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, जहाँ पे जरूरत है वो मैं आपको बताता चलूँगा। इसके बाद देखिए फिर एग्रीकल्चर और इकोनॉमी से संबंधित यहाँ पे क्वेश्चन आ गया। अब यहाँ पे केमिकल फर्टिलाइजर से बात हो रही है और ये पहला स्टेटमेंट क्या क्यों गलत हो जाएगा? देखो यहाँ पे पूछा रिटेल प्राइस, ठीक, आपका केमिकल फर्टिलाइजर की मार्केट ड्रिवन है, लेकिन और मतलब यहाँ पे कह रहा है कि गवर्नमेंट के द्वारा ये निर्धारित नहीं है, और आपको सबको पता है कि यूरिया जो है गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित होता है प्राइस, उसको सब्सिडी दी जाती है। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। अब देखिए एलिमिनेशन मेथड, पहला स्टेटमेंट गलत, ठीक, तो ये ए, ए ऑप्शन गलत, डी ऑप्शन गलत, अब दो बचे। अब ऐसे जो भी दो भी जो आ, आ, दो ऑप्शन जिन भी क्वेश्चन बचते हैं वो सेकंड रीडिंग में आपको जरूर करने होते हैं। अच्छा, फिर भी आपको एक चीज तो समझ में आ गई हो कि दो दोनों में है, तो तीसरा वाला देख लेते हैं, अगर उससे कुछ चीज बन गई काम तो ठीक है, अगर समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो इन दोनों से आपको कोई एक मार्क करना जरूर है, क्योंकि इसमें फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है आपका सही होगा। तो सल्फर को यहाँ पे कहा गया जो कि एक रॉ मटेरियल है फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर का, एक ये एक बाई प्रोडक्ट है ऑयल ऑयल रिफाइनरी का, हो सकता है आपको ना आए, लेकिन फिर भी आप मार्क करके आते तो अगर अगर बी मार्क करते तो आपका सही हो जाता। यहाँ पे आपको रिस्क लेना चाहिए दो ऑप्शन वालों में से, ये है मेरा कहने का मतलब, ठीक। यहाँ पे हाई थोड़ा सा मानेंगे इसको डिफिकल्टी में। पांचवा क्वेश्चन क्या आप देखिए नेशनल पार्क आ गया, एनवायरमेंट से रिलेटेड है, मैंने आपसे कहा मैप बुक में देखो इसकी फ्लोरा एंड फौना, ठीक, मतलब आपका जो है जीव जीव जंतु और प्लांट्स कैसे क्या है, लोकेशन देखो, उसके यूनिक फीचर्स देखो, जितना बोलता रहा हूं समझते रहना, इसके चाहो तो नोट्स बना लो, और कोई नोट्स बना के अगर पेड ग्रुप में या फिर वैसे देना दे सकता है तो जरूर दे मुझे, ठीक। एनवायरमेंट में वैसे तो आप लोग को जो है, आपको मैंने जो है फैब फाउंडेशन है बेसिक बिल्डिंग एक्सरसाइज बताई है उसमें सब्जेक्ट वाइज, तो उसमें ये सारी चीजें मैंने मेंशन कर रखी है कहां पे क्या है। और यहां तक कि जब मैंने ये प्रीलिम्स बचा हुआ था 2020 वाला, 50 दिन की स्ट्रेटजी, 7 दिन की स्ट्रेटजी, उसमें कई सारे ट्रिक्स और कैसे क्या तैयारी करनी लगातार बताई थी एक एक सब्जेक्ट की, ठीक। और जो है साथ ही साथ आप लोगों को साइंस एंड टेक की जो है मैंने एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताई थी, रणनीति स्ट्रेटजी, वो हर हमेशा हो सकता ना सही हो, लेकिन हुई इस बार भी सही, तो उसको मैं आज अभी देखो फिर से दिखाऊंगा आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ में कि वो सही हुई है कि नहीं हुई है, ठीक है। अब देखो ये इंडियन डेजर्ट नेशनल पार्क है। अब ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, ये आपका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। और मैंने आप लोग से बोला था क्रिटिकली इंडेंजर्ड वाले जो हैं वो कहाँ नेशनल पार्क में होते हैं, क्या होते हैं, ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो आपने अगर ये तीसरा मान लो यही वाला निकाल लिया होता है, ये डेजर्ट नेशनल पार्क, तीसरा वाला तीसरा वाला किसमें है, तीन में है, ठीक। अब ये वो वाला क्वेश्चन हो गया जिसमें से आपको एक ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो रहा है, तीन ऑप्शन आपके पास है। ये वाला थर्ड रीडिंग में करना होता है, समझ में आ रहा है ना। अभी मैंने सबको पेड ग्रुप में किया था मैसेज, उन्होंने देखा होगा तो समझ गए होंगे कि क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। वैसे भी मैंने वो पहले वाली स्ट्रेटजी में भी बताया था, fifty days, sixty days, ten days सब में, ठीक। तो उसमें यही है कि ये दो डिस्ट्रिक्ट में, अब देखो यहाँ पे मैप बुक लोकेशन उसने पूछा, ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा, इसलिए मैं आप लोग से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, मैप बुक ले लो मेरे भैया, ऑक्सफोर्ड के से जो है इंडियन ज्योग्राफी के लिए, ओरिएंट ब्लैकसॉन जो है आपकी वर्ल्ड ज्योग्राफी के लिए, प्लीज ले लो, ठीक है, ले लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद चलते हैं सियाचिन ग्लेशियर, बोला था करंट अफेयर में भी था, आना ही आना है। लोकेशन मैप खोलो देखो, लद्दाख मैंने कहा था अलग हुआ है जरूर, कुछ ना मतलब जम्मू, जम्मू कश्मीर नई यूनियन टेरिटरी बनी है, इस वाले एरिया से जम्मू कश्मीर से जरूर लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन आएगा, आया, ठीक। और अब जिसने भी देखा होगा उसके लिए इजी होगा ये वाला क्वेश्चन। इसके बाद देखो आपका जो है इसका डी ऑप्शन होगा यहाँ पे, ठीक है ना, सिक्स वाले का नॉर्थ और नुब्रा वैली डी, जो यहाँ पे टिक लगा ये नहीं सही है, जो मैंने यहाँ पे दिया हुआ है ये आंसर सही है, ठीक है। इसके बाद सातवें वाले क्वेश्चन में देखो ये आपका क्या है, फेमस प्लेस और आपका प्रेजेंट स्टेट, हिस्ट्री से रिलेटेड लोकेशन को देखो जोड़ते हुए, और आज के टाइम पे जो स्टेट है देख रहे हो कितना गेम घुमा रहा है। अब आप लोग को मैं एक चीज बताता हूं, इंडियन वाली जो ऑक्सफोर्ड की मैप बुक है उसमें कुछ आप जब मैप एक जाके आगे खोलोगे तो उसमें हिस्ट्री के हिसाब से भी मैप बना रखा, उसमें लोकेशन दिखा रखी है। अगर आप उसको देखोगे तो जो आप 10 घंटे लगाते हो अगर आप किसी पढ़ने को, और मैप बुक में लोकेशन बना के, चित्र बना के, मानचित्र बना के अगर देखोगे तो वो एक घंटे के अंदर कर सकते हो। और यही चीज यहाँ पे भी भिलसा ये सब जो है, गिरनार तो चलो गुजरात कोई कर भी सकता था अभी कि इससे जोड़ लेता, तो पहला और तीसरा जैसे स्थानेश्वर है ये आपका हरियाणा में, ठीक। तो लेकिन ये फिर भी इसकी डिफिकल्टी हाई मानूंगा क्योंकि ये वाला मेथड अभी कोई भी अपना नहीं रहा हूं, जो मैं बता रहा हूं लगातार आप लोग को, ठीक है। आठवां क्वेश्चन पे आ जाते हैं। यहाँ पे क्या किससे रिलेटेड है, पहले तो ये चेक किया करो, स्टेटमेंट पूछा गया है, करेक्ट पूछा गया है, ठीक। एक एक चीज समझते रहिएगा, सिली मिस्टेक आपकी नहीं होगी। इन्वायरमेंट से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, यहाँ पे ग्राउंड वाटर अथॉरिटी बहुत सारा हो अल्लाह, इसकी रिपोर्ट सब आई थी नीति आयोग पे, एक बार चेक कर लिया करो इन रिपोर्ट्स की, मतलब जो न्यूज में हो ज्यादा उनको तो जरूर करना है चेक। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन होगा। पहले वाला जो है थोड़ा सा स्टेटमेंट इन्होंने गलत कर दिया है, और इसमें बोला छत्तीस percent Indian district are classified as, कुछ डिस्ट्रिक्ट के निकाले थे उन्होंने क्रिटिकल वाले करंट अफेयर, वही करंट अफेयर का थोड़ा सा इन्होंने यहाँ पे उठा के पूछ लिया है, समझ रहे हो। और ये नीति आयोग पे ये दे भी रखा है जो मैंने लिंक दिया है, ये पीडीएफ जो है पेड ग्रुप में दे दूंगा मैं, आराम से आप लोग उसको देख लीजिएगा बाद में। और लेकिन ये वीडियो देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नवे क्वेश्चन पे क्या है, जेट स्ट्रीम। अब देखो ये वाला क्वेश्चन किसी ने भी, अगर मैं कह रहा हूं किसी ने भी मैप बुक उठा के, ज्योग्राफी बुक नहीं उठाओ, मैं कह रहा हूं मैप बुक उठाओ, क्यों कहता हूं बार बार समझो। बोल रहा है जेट स्ट्रीम अकर करता है सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, सिर्फ मतलब ये अगर भूमध्य रेखा इक्वेटर है तो ये कह रहा है कि जेट स्ट्रीम सिर्फ यहां पे होती है, तो ये जो यहां पे है वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स, ये अगर किसी ने भी मैप बुक खोल के जेट स्ट्रीम का देख लिया होता है, ज्योग्राफी बुक नहीं भी खोल, ये ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं।
तो उसका पहला स्टेटमेंट पता चल जाता है ये गलत है। ओनली लगा हुआ तो एक एब्सोल्यूट वर्ड दे रखा है तो ये भी इंडिकेशन दे रहा है। क्वेश्चन पेपर गलत हो सकता है, लेकिन अगर आपने मजे हुए इस तरीके से गाइडेंस किसी ने आपको दिया है अगर, तो और आपने उसको फॉलो किया है दस जगह, हर जगह, हर जगह जाके दस जगह जाके करने के बजाय एक जगह हर चीज जो आपको बता रहा है, और वो भी जो बंदा खुद चार पांच बार इसको लगातार निकाल चुका वो बता रहा है, तो कम से कम उसकी बात तो मान लो। ठीक, आपने अगर इसको किया होता पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक, तो क्या हो गया, ए नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता। अब इन दोनों में से है, इन दोनों में से है, तो अब आप दो तो हो गया, इसको ना भी पढ़ो तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे समझो, देखो मैं आपको जो बताता हूँ, द टेम्परेचर इनसाइड, अब मैंने बोला ना ये आपका आई है और यहाँ से ये चक्रवात है अगर पूरा पूरा, तो आई पे यहाँ पे तो लो प्रेशर होता है। अच्छा यहाँ पे इसने क्या बोला है कि 10 डिग्री का टेम्परेचर कम होता है इस सराउंडिंग से, ठीक, 10 डिग्री आई जो है चक्रवात की, इसका 10 डिग्री टेम्परेचर कम बोला है, टेम्परेचर, बल्कि यहाँ पे क्या होता है लो प्रेशर, और लो प्रेशर कहाँ पे होता है, जहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है। कितनी बार बताया ऑडियो में भी सब जगह कि किस कहीं पे अगर हाई टेम्परेचर है तो यहाँ से हवा ऊपर जा रही है और ये कम दबाव डाल रही है, इसीलिए तो उसको लो प्रेशर बोल रहे हैं। और लो प्रेशर की जहाँ पे जगह होती है वहीं पे ये चक्रवात बनता है और उसके आसपास जो है हाई प्रेशर होता है। और यहाँ पे क्या कह रहा है कि लो टेम्परेचर है इसमें आई में, हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है ना, इसलिए भी गलत है, और जो है आपका इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आई ना एक एक चीज, तो मॉडरेट इसको मानूँगा, लेकिन वैसे तो ये इजी था क्वेश्चन बहुत ज्यादा। ठीक, फिर से देखिए टाइगर रिजर्व की बात आ गई। अब UPSC का एक खेल और होता है, जो नॉर्मली बात हो रही होती है उसकी जगह जो उसकी ऑफिशियल बुक्स में और कहीं पे जैसे क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट, अब यहाँ पे इसका यूज किया गया था, रिपोर्ट आई भी थी, मैंने बोला भी था कि मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा हो गया टाइगर वाला, तो इसको जरा एक बार देख लीजिएगा। तो कोर एरियाज में की जगह उसको यूज किया उसने word tiger, critical tiger habitat, और उसमें लोग कंफ्यूज हो गए, इसका आंसर था नागार्जुना श्रीशैलम। ठीक, करंट अफेयर का एप्लीकेशन करना है। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पे यूनिकनेस पे उसने खेला है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है उन्नीस सौ बहत्तर में, उसमें शेड्यूल आपका जो है फोर पे लोग बात करते रहे, वन पे बात करते रहे, उसने छठा पूछा, क्यों? यही एक है जो प्लांट से संबंधित है, और वो ऐसे प्लांट जिनको उगाना जो है ठीक नहीं, मतलब नहीं उगाना नहीं है वाली बात है, और अगर उगाना है तो लाइसेंस लेना, यही इसकी गेम था। और इसी को देखो, अपवाद को, एक्सेप्शन को, यूनिकनेस को, इन्हीं सब चीजों को देखना, आपको हर चीज नहीं याद रख सकते, UPSC also know that, that's why they ask something which is exception, which is an exception, which is a unique feature of something, ठीक है, और which is very important. अगर कोई चीज नेशनली, इंटरनेशनली और बड़े व्यापक लेवल पे मल्टीपल उसके यूज है, एनवायरनमेंट को मदद कर रहे हैं, वो भी पूछता है, आगे भी बताता हूं। यहाँ पे आंसर इसका ए हो जाता, ठीक। यहाँ पे एनवायरनमेंट और एक्ट को रिलेटेड करके पूछा था पिछले वाले क्वेश्चन में, ठीक है। इसके बाद एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री से यहाँ पे क्वेश्चन है आपका कि गुप्ता डायनेस्टी से, और घंटाशाला, कदूरा, चौल, ये पूछा था कि बताइए क्या है, तो इसका आंसर ए है। इसने पीछे भी, अच्छा एंशिएंट और मिडिवल और आर्ट एंड आर्किटेक्चर जो भी है, ठीक, आर्ट एंड कल्चर, मैंने आप लोग बताया इसके लिए तीन इक्के आप लोग को के तरीके से तैयार करनी चाहिए। क्या है? आर्ट, आर्किटेक्चर और एडमिनिस्ट्रेशन। आप लोग एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जाम, ये civil services क्या है, प्रबंधन, ये आपका प्रशासन से रिलेटेड कुछ है, ठीक। तो अब क्या है, आपको पोर्ट पे, ठीक, आपको इंस्टीट्यूशन पे भी ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो कौन सी चीजें, क्या इंस्टीट्यूशन है। अब ये पोर्ट वाला क्वेश्चन पहले भी पूछ चुका था, ठीक, UPSC दो तीन साल पहले, ठीक है, साउथ से था, कटाका वाले से था शायद, ठीक। अब यहाँ पे इसने फिर पूछा गुप्ती, गुप्ता डायनेस्टी से पोर्ट के हैंडलिंग फोर्ट फॉरेन ट्रेड से रिलेटेड, ठीक, आपका जो है इससे भी पूछा गया है। तो आप लोग जब एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ो, मिडिवल हिस्ट्री पढ़ो या फिर आर्ट एंड आर्किटेक्चर जब पढ़ते ही हो, तो एंशिएंट और मिडिवल को भी आपको तीन एको के हिसाब से आर्ट, आर्किटेक्चर, कल्चर और एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से पढ़ना है, ठीक। आपको ये नहीं वॉर क्या हुई, ये देखना है, अच्छा गुप्ता डायनेस्टी में, अच्छा ये वाले लोकेशन, देखो फिर से लोकेशन पूछा इसने, पोर्ट हैंडलिंग करते थे फॉरेन ट्रेड के लिए, ओके, ठीक, ये एक बार दिमाग में रखो, ठीक है ना। अब ये प्रीवियस क्वेश्चन आप लोग ढंग से कर रहे हो तो आप लोग आगे ध्यान रखोगे ना। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन जो है आपका थर्टीन वाला, इसमें पूछा कि एडवांटेजेस बताओ, ठीक, जैसे मेंस वाले में भी जैसे मैं बताता हूं आप लोग को कि अच्छा कि आप लोग को एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों पता होना चाहिए और फिर वे फॉरवर्ड बताना चाहिए, ठीक। तो अब यहाँ पे भी एक चीज आप लोग को जो मैं सुबह रोज सुबह छह बजे करंट अफेयर बताता हूँ, बोलता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेंस का जो सिलेबस है जीएस वन टू थ्री, ठीक, उसको पढ़िए, वहीं से जो है आप लोग को तैयारी करनी चाहिए UPSC के प्रीलिम्स के लिए भी। सिर्फ उसमें वर्ल्ड हिस्ट्री और जीएस फोर एथिक्स वाला छोड़ दो, बाकी सब कुछ ओवरलैपिंग है प्रीलिम्स और मेंस में, ठीक। मेंस में लेकिन थोड़ा सा स्पेसिफाइड है सिलेबस, तो आसानी से आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं करना है एक आप कर सकते हो। प्रीलिम्स में बहुत ब्रॉड ब्रॉड दे रखा है तो काफी एवरीथिंग अंडर the सन ऐसा लगता है इसमें आ जाएगा, लेकिन मेंस के थ्रू आप थोड़ा सा एक डायरेक्शन में अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो, ठीक। तो अब यहाँ पे जीरो टिलेज ये सब जो है एग्रीकल्चर वाले, अगर जीएस पेपर थ्री आप पढ़ोगे तो उसमें अगर आप अंदर जाके क्रॉपिंग पैटर्न, इरिगेशन सिस्टम ये सब दे रखा है ना, ये वहीं से देखो आ रहे हैं ये क्वेश्चन, ठीक है ना। वो खुद चाहता है कि भैया सिर्फ प्रीलिम्स को फिल्टर मत करो आप, आप जो है मेंस को क्लियर भी करो, ठीक। तो इसलिए वही से तैयारी। अब मैं रोज ये चीज बता रहा हूं, अब आपको प्रमाण के साथ दिखा रहा हूं, ठीक। अब देखो जीरो टिलेज की बात करिएगा कि जुताई मत करो, और इस क्वेश्चन को पूछने का उसका मेन एम क्या था, ये कि sowing of wheat is possible without burning the residue of previous crop. ये मैंने अभी आप लोगों को थोड़े दिन पहले बताया था कि पंजाब में एक रूल है कि ग्राउंड वाटर को ब, को बचाने के लिए उन्होंने एक लॉ बनाया था, और लॉ में ये बताया गया था कि पंद्रह नवंबर से पहले जो है उनको हार्वेस्टिंग उसकी वीट क्रॉप को सोइंग करनी है। अब इस चक्कर में क्या होता था कि वो लोग को जो है स्टबल या फिर पराली जलानी पड़ती थी, ठीक। तो अब यहाँ पे उसने एक सोल्यूशन टाइप से दे दिया जीरो टिलेज का, और पहला ही स्टेटमेंट ये बता दिया कि सोइंग ऑफ वीट, पिछली फसल के अवशेषों को जलाए बिना गेहूं की बुआई संभव है, ठीक, वही चीज बता रहा है देखो ये, ठीक है, एयर पोल्यूशन से बचाने के लिए, और आपसे पूछ लिया है। तो अगर आपने इसको करंट अफेयर में और इसको बेसिक से जोड़ के पढ़ोगे, जो मैं आपको रोज सुबह करा रहा हूं, तभी आएगा। Current affair and their application background knowledge होना जरूरी है, ठीक। डी आंसर था इसका। 14 वाले का देखिए, Indian national policy on biofuels, कितनी बार बोला 2018 वाली बायोफ्यूल जरूर पढ़ लेना, पूछे गई। अब देखो उसने लिस्टिंग दे दी और उसमें पूछ लिया कि बताओ कौन सा है, तो यहाँ पे इसमें जो है आपका थ्री एंड फोर नहीं है, बाकी सबके सब है। तो बायोफ्यूल की जो पॉलिसी आई है, और ये पॉलिसी इंपॉर्टेंट क्यों है कि अगर इसके आने पे इन्वायरमेंट बचेगा, पैसे, इकोनॉमी को पैसे भी बचेंगे, और कई जगह जो है इसका फायदा है, ठीक, कई लोग को एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें मेन सिलेबस पे फोकस करो, ठीक। एनवायरमेंट वाले जीएस थ्री के पेपर में एनवायरमेंट वाले में दे रखा है इसको। इसके बाद देखो सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन पूछा गया, ये थोड़ा सा एनवायरमेंट सब्जेक्ट से तो है, लेकिन ये वाला मॉनेटरी वैल्यू में इसको निकालना है। तो अब इसको अगर आप पढ़ोगे तो काफी आपको कंफ्यूजन करेगा और ऐसे क्वेश्चन ही पूछता है वहां पे। लेकिन अगर आप इसको, तो अगर आपके मान लीजिए साठ ही क्वेश्चन हो जाए तो ऐसे क्वेश्चन को जाके आप मार्क कर सकते हो।
क्यों? क्योंकि आप इसमें डिराइव कर ले जाओ कि सामाजिक कॉस्ट क्या है कार्बन की, long term damage by a ton of ton of carbon dioxide emission in a given year. जैसे कैप एंड ट्रेड मैंने आप लोग को बताया था क्या होता है, उसमें एक टन CO2 को जो है एक वो मानते हैं एमिशन क्रेडिट वाली ट्रेडिंग करने के लिए, है ना। और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल अगर आप लोग ने पढ़ा है तो उससे भी आप समझ सकते हो कि कार्बन डाइऑक्साइड को फिर बाकी से मानते हैं। और उसमें मैंने यही बताया था कि वैसे तो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल आपका जो एस एफ सिक्स इन सब का जो है ज्यादा होता है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म रहती है क्या कार्बन डाइऑक्साइड, इसके लिए जो है क्लाइमेट चेंज और ये आपका ग्रीन हाउस गैसेज में सबसे ज्यादा इसका ये नुकसान करती है। तो आप अगर सोशल कॉस्ट देखो तो इसके रिगार्डिंग जो है करेंगे। अब ये रिसेंटली एक रिसर्चर्स ने रिपोर्ट लाई थी, इस रिपोर्ट के अंतर्गत ये बताया गया था, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे पल्स प्रोडक्शन, अब पल्स प्रोडक्शन में एमएसपी बढ़ा दी गई दो सौ रुपए। अब देखो जीएस पेपर थ्री के क्रॉपिंग पैटर्न से रिलेटेड है ये वाला टॉपिक, ठीक। ये इसकी पल्स की प्रोडक्शन जो है से रिलेटेड कुछ यहाँ पे तीन बोले गए। अब यहाँ पे खराबी क्रॉप में भी होती है, खरीफ में भी होती है। तो आपको क्या करना है, जब ये चीज हो एमएसपी दो सौ रुपए बढ़ाई थी, इससे क्या हो रहा है, क्रॉपिंग पैटर्न चेंज हो रहा है। ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं लेग्यूम्स वाले हैं ना क्रॉप्स, पल्सेस वाली, तो इन सबसे रिलेटेड है। ज्योग्राफी का है ये, इसकी जो है करंट अफेयर में काफी चल रहा था, हाँ, इसको हार्ड माना जा सकता है, बट आप लोग को तैयारी कैसे करनी है, मेन फोकस यहाँ पे ये है, ठीक। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन ए होगा, ठीक। इसके बाद जो है देखिए सिंपल सा ये चार क्रॉप्स है। अच्छा, अब ये आंसर यहाँ पे कॉटन है इसका, कि ये बताइए कुछ कुछ कि क्रॉप मतलब कॉटन को उगाने के लिए क्या चीजें चाहिए। अगर आपने वाला वेजिटेशन वाला जो है या फिर इसमें पढ़ा होगा हर क्रॉप का अलग अलग दे रखा है, क्या कंडीशन चाहिए, एनसीईआरटी में भी दे रखा है, जीसी लियोंग में भी दे रखा है, तो आपको तुरंत इसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि कॉटन है। अब आगे आपको तैयारी करनी तो आप लोगों को क्या करना है कि जूट, शुगर केन और टी की तैयारी कर लो। इस बार तो उन्होंने शुगर केन कैसे उगाते हैं ये भी पूछ लिया है, ठीक है। अब देखो इसके अठारह क्वेश्चन क्या है, सोलह वोट। अब कुसुम स्कीम आई थी गवर्नमेंट की, कुसुम स्कीम, इसको जो है थोड़ा अब वो चाहता है कि ये ना सिर्फ पूछता हो कि भैया क्या मिनिस्ट्री है, ये सब तो देखना ही है, लेकिन साथ ही साथ इसमें सोलर टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है जिसपे गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा फोकस है। तो सोलर टेक्नोलॉजी क्या होती है, किस तरीके की होती है, क्या इसके एप्लीकेशन है। मैंने आप लोग बताया कोई भी टेक्नोलॉजी है साइंस एंड टेक में तो उसकी टेक्नोलॉजी का बेसिक चीजें और एप्लीकेशन, ये दो चीजें बस आप लोग कर लो, बहुत ज्यादा जो है डीपली जाने की जरूरत नहीं, लेकिन हाँ ऑफिशियल सोर्सेज से आपको उसके बारे में एक बार पढ़ने की जरूरत है। अब ये कह रहा है सोलर पावर से आपको जो है सरफेस पे जो पंप है वो तो चला देगा, लेकिन समरसेबल वाले पंप नहीं चला पाएगा। मगर मतलब एक तरीके का ये देखो ना इलॉजिकल टाइप की बात हो रही है। डी ऑप्शन यहाँ पे होगा। कैसे आगे करना है बस ये अब यहाँ पे यहाँ हमारा ये फोकस होगा, कैसे आपको आगे पढ़ना है। शुगर केन की खेती ही पूरी करवा ली इन्होंने यहाँ पे, BSc एजी इसके लिए मुझे लगता है होना जरूरी था। बस ये ये वाला मतलब साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर का मिक्सचर वाला क्वेश्चन है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही है, वन एंड फोर, ठीक है। और ये वाला टफ है क्वेश्चन, सीधी सी बात है। BSc एजी वालों के लिए खुशी का माहौल होगा यहाँ पे इस क्वेश्चन को देखकर। आगे इन्होंने क्या पूछा है कि किस तरह इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर। अब देखो ये क्वेश्चन क्यों आया, भारत जो है यूएसए, तो चाइना, यूएसए और फिर उसके बाद इंडिया, ये कार्बन उत्सर्जन में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है, ठीक। अब ये देश जो सबसे बड़ा उत्सर्जन कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, उसमें कहा जाता है कि एग्रीकल्चर बहुत बड़ा उसका वो है।
सबसे बड़ा है बल्कि, ठीक। इसमें मेथेन भी और ये सारी चीजें भी हैं, मीथेन भी हो गई है, मतलब ग्रीन हाउस गैसेस करते हैं। तो अब यहाँ से इसने इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा कि इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर अगर हो जाए तो ये सारी चीजें हमारे उत्सर्जन कम हो जाएंगे, हमारा एम भी है पेरिस एग्रीमेंट में इन सब में भी, समझ लो। एनवायरमेंट से रिलेटेड दो कैसे क्वेश्चन, बेसिक, बेसिक बुक और करंट अफेयर। मान लो आपने ये चीज नहीं भी सोची तब भी आप इसको यहां से डिराइव कर सकते हो, ठीक भैया। क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, लेग्यूम जो मैंने भी बताया, इससे क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, राइजोबियम होता है, या अभी थोड़ी देर पहले बताया भी था करंट अफेयर सुबह छह बजे में, ठीक। तो इससे रिलेटेड है डी ऑप्शन हो जाएगा। ये तीन वर्टिकल फार्मिंग की बहुत ज्यादा आजकल चल रही है, ठीक है। कैसे आपको आगे तैयारी करना है ये देखना जरूरी है। अब देखो हिस्ट्री, कल्चर हिस्ट्री से पूछा और आपका जो है ये थोड़ा सा टफ वाला क्वेश्चन था, ये सबको आए कोई जरूरी नहीं, लेकिन इसमें भी एक ऑप्शन आप लोग निकाल लेते हैं स्टेटमेंट, उपासक जो है थ्री वाला बिल्कुल सही है, ठीक। अब यहाँ पे क्या है कि एक आपका गलत हो गया, मतलब एक आपका जो है आपको पता है कि नहीं है, तीसरा वाला उपासक जो है बुद्धिज्म ये तो सही है, ठीक। अगर ये सही है फिर आप लोग देखो इसको, अब इसमें कंफ्यूजन होगा मुझे लगता है, ठीक। तो अगर आपको जब थर्ड रीडिंग कर रहे हो और आपके क्वेश्चन कम हो रहे हैं तो आप इसमें से मार्क कर सकते हो, समझ में आई बात। अब इसके बाद देखो एनवायरमेंट से रिलेटेड आपका फिर से क्वेश्चन आ गया, इंडियन एलिफेंट। एक केरला में, अब तो मैंने आप लोगों को बोला था केरला में, जम्मू एंड कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट, इन सबसे जो एनवायरमेंट से संबंधित जो है ये UPSC को बहुत ही ज्यादा प्यार है इनसे। अब यहाँ पे एक बड़ा इंसिडेंट हो गया, एलिफेंट जो एक प्रेग्नेंट एलिफेंट थी उससे रिलेटेड जो है काफी, उसको किसी ने फायर क्रैकर दे दिया और फट, फट गया और उसकी वजह से जो है उसका बच्चा बच्चा मर गया, तो उसी से क्वेश्चन पूछ लिया था। अब किसी ने करंट अफेयर पढ़ के अब ये UPSC एस्पिरेंट की तरह, देखिए newspaper is for the general readers जो पढ़ते हैं, लेकिन UPSC एस्पिरेंट की तरह अगर किसी ने सोचा अच्छा भाई एलिफेंट का ये हुआ, अब उनका जेस्टेशन पीरियड कितना होता है, वो इंसान का मतलब नौ महीने होता है तो उनका कितने महीने होता है, लाओ जानने की कोशिश करें, क्योंकि हो सकता है जरूरी है ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कोई ये सोच रखेगा कि भाई जिस एग्जाम को आप देने जा रहे हो उसकी डिमांड क्या है ये तो समझो, सिर्फ एक मतलब कैसे पढ़ते, पढ़ना चाहते हो बस खाली, वैसे तो इंफॉर्मेशन ओवरलोड हो, कितना भी पढ़ लो आप नहीं पढ़ सकते, ये चीजें आपके दिमाग में आएंगे। सेलेक्टिव रीडिंग करना बहुत जरूरी है, ठीक, सिर्फ रीडिंग करना ठीक नहीं है, ठीक है। इसके बाद देखिए तेईसवें क्वेश्चन, प्रोटेक्टेड एरिया, आप देखो ड्रेनेज बेसिन पूछ लिया और उसके अंदर जो है इन्होंने क्या किया, नेशनल पार्क, प्रोटेक्टेड एरिया और ज्योग्राफी के देखिए दो तीन कॉन्सेप्ट को मिला के ज्योग्राफी एनवायरमेंट का आपसे क्वेश्चन पूछ लिया है, ठीक। ड्रेनेज बेसिन कितने मेजर जो ड्रेनेज बेसिन है वो दस है, दस है, मतलब दस ही है, हाँ। तो आप उसको पढ़ डालो, उसमें देख लो कौन कौन सा किसमें आ रहा है। इसके लिए क्या करना होगा, आपको ड्रेनेज बेसिन देखना है, साथ ही साथ मैप बुक में बाकी चीजें भी देखना। तभी तो मैं कहता हूं बहुत ज्यादा अर्जुन बनने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा अपने आप को ब्रॉड करो, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इससे मदद लो और सब करो, उसको इंप्लीमेंट करो, ठीक है। प्रोटेक्टेड एरिया ड्रेनेज बेसिन में, कावेरी बेसिन में पूछा गया है, ठीक, इसका सी आंसर होगा यहाँ पे। आगे क्या पूछा है, ये इंडियन बायोडाइवर्सिटी और ये इतना इजी क्वेश्चन मेरे ख्याल से one of the most easiest question था इस वाले एग्जाम में इंडिया की बायोडाइवर्सिटी में। अब ये बारबेट तो सुना होगा ना, ये बर्ड से रिलेटेड है, सिंपल है, बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन था ये, ठीक। बर्ड्स के मतलब एनवायरमेंट, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो, एनवायरमेंट पे ध्यान नहीं दिया तो बड़ी आप वैसे ही वो गड़बड़ कर रहे हो, क्योंकि आईएफएस का पेपर भी साथ में हो रहा है, एनवायरमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है। और फिर जो है आप जब न्यूज में पढ़ते हो तो ये सब चीजें एक बार ना कहीं तो पढ़ते जरूर होगे। बार बार तो सुना ही होगा यार नाम, नहीं तो मिनीवेट सुना होगा, ठीक, तो आप तुरंत निकाल लेते कि बर्ड से रिलेटेड है।
अगला क्वेश्चन जो है कि आपका प्रोटेक्टेड एरिया, फिर से देखो एनवायरनमेंट से क्वेश्चन आ गया, और बारह सिंगा से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, और कौन से एरिया में, मैंने आपको बताया फ्लोरा फौना कहाँ से रिलेटेड पूछा गया है, ये है आपका कान्हा से, ठीक। और ये अभी जो है इधर पीछे डाउन टू अर्थ वाले में ये आया भी था, इस रिलेटेड करंट अफेयर में चल रहा था। और वैसे भी आप एनवायरनमेंट में जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज हैं उसमें क्या फ्लोरा फौना जैसे पहले बताया उसको ध्यान में रखिए, यूनिक फीचर्स जो है वो सारा कुछ मैप से लोकेशन से जोड़ते हुए मैप बुक रख लो। बहुत ज्यादा क्वेश्चंस तो आपके मैप रख बुक रखने से ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन और, और जो है ज्यादा याद भी रहता है और उससे आप कर भी लोगे, कई सारे एलिमिनेट करके आंसर निकाल लोगे। प्लीज ये करिए, बहुत फायदा होगा, ठीक। स्टील स्लग से यहाँ पे अब देखो ये वाला क्वेश्चन क्यों पूछा उसने, क्योंकि देखो कितने सारे आंसर इसका डी है, ठीक, कितने सारे एप्लीकेशन हो रहा है। कुछ साल पहले इसने फ्लाई ऐश के बारे में पूछा था, उसका भी ऐसे ही था कि एग्रीकल्चर में यूज कर सकते हो, रोड में यूज कर सकते हो, अगर आप लोग को याद हो सीमेंट में यूज कर सकते हो, फ्लाई ऐश के भी अगर आप जोड़ के देखो तो ऐसे ही यूज उसके भी आते हैं। वही चीज ने यहाँ पे भी कर दिया है। UPSC अब एनवायरनमेंट में आप लोग को एक रूल पता होगा, थ्री आर का रूल। थ्री आर क्या है? रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल, ठीक। वही कॉन्सेप्ट तो यहाँ पे भी हो रहा है। स्टील स्लैग जो कि मटेरियल जो निकलता है आपका, उससे आप इसको क्या कर रहे हो, रीयूज कर रहे हो ना, और रिसाइकिल भी कर रहे हो। समझ में आई ना चीजें? अपने माइंडसेट पर्सपेक्टिव सब चेंज करो एक UPSC एस्पिरेंट की तरह, एग्जाम के डिमांड को समझते हुए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मदद लेते हुए और एक बेहतर गाइडेंस से के अंतर्गत। समझ में आई बात? ठीक। अब मस्क डियर जो है, अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, पूछा है कि भैया बताओ अब नेचुरल ये कहां कहां इसमें मिल सकता है, तो ऑप्शन यहाँ पे इसका जो सही है वो है ए, ठीक। आपका जो है किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मानस, ये दोनों कहां पे है? किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो आप लोग ने सुना होगा नाम, ये यूपी के वाले लोगों ने लखीमपुर खीरी में पड़ता है, ठीक है। आपका लखीमपुर खीरी और नेपाल बॉर्डर पे। मानस वाला आपका जो नॉर्थ ईस्ट में है, ठीक। और मस्क डियर की बात हो रही है, वो किस उसमें रहता है क्या है, थोड़ा बहुत भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो आप लोग जो है इसमें कम से कम दो ऑप्शन तो एलिमिनेट कर लेते, तो उसमें फिर दो ऑप्शन अगर बच रहे हैं तो आप लोगों को जरूर क्वेश्चन करना चाहिए, ठीक। इसके बाद आपका रूरल रोड कंस्ट्रक्शन, अब देखो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जो है, ठीक, अब ये कंप्लीट हो गई, बहुत सब ज्यादातर ये पीछे अभी बोला जा रहा था कि ज्यादातर जगह सब कंप्लीट हो चुका है, हैबिटेशन में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं और कम पॉपुलेशन वालों को जोड़ के फिर इस योजना के अंतर्गत लाया जा रहा है। वहीं से इसने अंतर्गत ये पूछ लिया कि बताओ क्या क्या चीजें हम यूज करते हैं, ठीक। इसमें वन टू थ्री ये चीजें तो होती, ये नहीं होती है, ठीक है ना। तो उसी के जो गवर्नमेंट की स्कीम है उसमें क्या टेक्नोलॉजी, क्या मटेरियल यूज हो रहा है। अगर आप कल को एडमिनिस्ट्रेटर बन जाओ, अब आप जो है रूरल ये रोड मिनिस्ट्री के अंतर्गत आ जाओ, तो आपके पास ये आएगा ना कि भैया हमें ये चीजें लाइन चाहिए। अगर उसने ये पूछ लिया तो, तो आपको कह दिया ये भी मंगा लिया, तो कौन जिम्मेदार होगा? आप होगे ना। तो think like an administrator because you are going to become one, ठीक है। तो इसके बाद क्या है, क्वेश्चन नंबर 29 में पूछा गया कि कौन से करेक्ट हैं स्टेटमेंट, कोल ऐश से रिलेटेड है। अब क्या हुआ था, अभी एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने कुछ दिन पहले ही करंट अफेयर में था ये, ये पूछा था कि उस वो रेगुलेट नहीं करेगा कोल का जो भी थर्मल पावर प्लांट में यूज हो रहा है उसका ऐश कंटेंट क्या है, ठीक। जैसे अलग अलग कोल के टाइप्स मैंने बताया था ना आप लोग को क्वेश्चन ऑफ द डे वाली सीरीज में कि एंथ्रासाइट होता है, बिट्यूमिनस होता है, फिर, फिर लिग्नाइट होता है, फिर पीट बॉग होता है। तो अब ये गवर्नमेंट ने, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने मना कर दिया कि हम लोग अब रेगुलेट नहीं करेंगे, विनियमित नहीं करेंगे ऐश कंटेंट किस तरीके का जो है थर्मल पावर प्लांट कर रहे हैं। अब जब ये चीज़ आई करंट अफेयर में तो आपके, आपको क्या है, आपकी ज़िम्मेदारी क्या है कि आपको थोड़ा उसके बारे में पढ़ लेना चाहिए था कि ऐश कंटेंट में क्या क्या चीज़ें आती हैं, ये सब क्या है, टॉक्सिक मटेरियल है। आपका मेटल्स है, आर्सेनिक हो गया, लेड हो गया, ये मरकरी, ये सब जो है वो करते हैं। आपने इसको जो पढ़ा भी होगा कई बार, ठीक। तो अब इसकी वजह से जो है यहाँ पे तीनों ही चीज़ें यहाँ पे करेक्ट हैं। हाई ऐश कंटेंट जो है इंडिया में देखा जाता है, ठीक। तो ये मतलब ये मूव सही था या गलत, ये आप लोग देखिएगा, लेकिन वहाँ पे क्वेश्चन सही करना आपका पहला काम है। अभी बायोचार से रिलेटेड जो इन्होंने यहाँ पे फ़ार्मिंग में पूछा गया है, एनवायरमेंट और एग्रीकल्चर को फिर से मिक्स किया गया, ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, ये एयू की है लेकिन, ठीक। इससे रिलेटेड यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दे रखे थे कि किस तरीके से नाइट्रोजन फिक्सिंग कर देता है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, तो आपको यहाँ बताने थे, यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट सही थे, ठीक। अब देखो यहाँ पे, अब जहाँ पे भी ये can be वाली बात आती है ना साइंस एंड टेक्नोलॉजी, मैंने अभी आपको आगे भी दिखाऊँगा। अगर देखिए कोई चीज आप कह रहे हो कि यार क्या तुम ये कर सकते हो, ठीक, और दूसरी बात अगर मैं कहूँ कि तुम सिर्फ़ ये कर सकते हो, तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि ये मतलब आप इनमें कैन भी कर सकते हो वाली बात है। अगर मान लो पाँच चाहिए थी, उसमें एक भी हो रही तो आप उसको टिक मार्क कर सकते हो, ठीक है ना। लेकिन अगर आपसे कह दिया जाए कि तुम सिर्फ़ ये कर सकते हो, तो ये सब जगह तो नहीं एप्लीकेबल होगा, तो इसको मार्क जो है कर दिया। तो कैन भी वाले ज्यादातर स्टेटमेंट सही होते हैं। ये एक ट्रिक है छोटी सी, हर जगह सही नहीं होगी, लेकिन इसका यूज आप कर सकते हो, ठीक। इन इंडिया में अब यहाँ पे पब्लिक इन्वेस्टमेंट, ऐसा इन्वेस्टमेंट जो सार्वजनिक हो, सार्वजनिक हो सभी के लिए हो, तो अब ये फिक्सिंग कर दिया जाए मिनिमम एमएसपी का सभी क्रॉप्स के लिए, तो ये देखो गलत हो गया। पहला स्टेटमेंट, पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, तो ये तीनों स्टेट वो गलत हो गए, सी एल ऑप्शन हो गया। समझ रहे हो, ट्रिक है ये ऐसी चीजें। और फिर उसका free electricity supply to farmer, अब आप ये देखो पब्लिक इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है कल्चर में, फ्री इलेक्ट्रिसिटी आप दे रहे हो, आप कई लोग सोचेंगे हाँ यार ये तो सब बढ़िया गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का है, है इन्वेस्टमेंट और ये फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं फार्मर्स को, लेकिन भाई ये फ्री इलेक्ट्रिसिटी के फार्मर वही फार्मर इसका लाभ उठा पाएँगे ना जिनके पास इलेक्ट्रिक वाली वो लाइन हो। अगर जो लोग मैनुअल काम कर रहे हैं उनको कैसे होगा? तो क्या ये, ये वाला इन्वेस्टमेंट क्या सार्वजनिक सबके लिए है क्या? दिमाग के चक्षु खुल रहा है ना, ये चीज कह रहा हूँ मैं, नहीं है तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया। फोर्थ देख लो किसमें किसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं है, पहला नहीं तो तीस आप सी मार्क करके आ जाओगे, ठीक। बत्तीसवें क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखो यहाँ पे इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, इसमें सिर्फ ये बताता है प्रेजेंट में जो बैंक है एनपीए बहुत ज्यादा चल रहे थे, तो अब बैंक ये देखता है किसी फर्म को हम लोन देंगे तो कितना रिस्क है अभी के लिए और फ्यूचर के लिए, यही दो चीजें हैं, और इसलिए पहला दूसरा स्टेटमेंट सही होगा, ए ऑप्शन इसका होगा यहाँ पे सही। 33 वाले में क्या है कि कई सारे कारक पूछे गए हैं कि प्राइस राइज, जो चावल के रेट बढ़े हुए हैं या फिर इफेक्ट हुए हैं रिसेंट पास्ट में, पास्ट में वो किस किस की वजह से हुए हैं, एमएसपी की वजह से भी हुए हैं, गवर्नमेंट, इन सबसे। अब देखो were affected the price of rice, इन सबसे आप जब देखोगे तो दिमाग में ये नहीं बहुत रिजिड होके, अगर एक कई सारे आपने सोचे उसमें से एक दो भी हो रहा है, एक भी हो रहा है, ठीक, और उसकी वजह से प्राइस जो है राइस का, चावल का इफेक्ट हो रहा है, तो आप उसको क्लिक कर सकते हो, हाँ ठीक है। तो एमएसपी, गवर्नमेंट ट्रेडिंग और government stock piling, consumer subsidies, इन सबसे जो है राइस के दामों पे इफेक्ट पड़ेगा ना, ठीक, कंज्यूमर सब्सिडी दे रहा है तो गवर्नमेंट अगर पहले दस रुपए की थी वो घटा के उसको नहीं दे रहे, तीन रुपए का पीडीएस में देती है ना एनएफएसए में, नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी अथॉरिटी ये एक्ट के 2013 के अंतर्गत तीन रुपए का चावल देती है तो सब्सिडी देके ही तो कर रही है ठीक। तो इस तरीके से लिंक करके पढ़ो मेरे भाई, ठीक। इसके बाद क्या है, अब देखो ये आईआर से रिलेटेड था, इसमें कई सारे करंट अफेयर में, आईआर में, इकोनॉमी में आपका जो है ये सारी चीजें मिला के उसने पूछ लिया। अब इसमें आपका जो है जो एक तो करंट अफेयर में ये चीजें थी, बांग्लादेश से हमारा कितना ट्रेड चल रहा है, क्या बात हो रही है, अपना नेपाल से हमारे आसपास के जो है उनसे जो है हमारा इन्होंने ट्रेड का एक रिलेट करते हुए क्वेश्चन पूछा था। ये डिफिकल्ट क्वेश्चन था, सीधी सी बात है, ठीक। जी ट्वेंटी, अब मैं जैसे मैंने आप लोग को बताया बिम्स्टेक का याद करो, ठीक। आप लोग याद करने के लिए जो है वर्ल्ड में किस कहाँ कहाँ लोकेशन है, ईस्ट टू वेस्ट या लेफ्ट टू आपका जो है वेस्ट टू ईस्ट देखो, नॉर्थ टू साउथ करो। अब जी ट्वेंटी जो ऐसी ग्रुपिंग्स हैं W T I M F और इन सबकी, ठीक, जी ट्वेंटी जी सेवन, ठीक। अब कौन सा इसमें कंट्री अलग हो गया बताइए कमेंट करके, आज ही सुबह बताया है। तो अब इससे रिलेटेड यहाँ पे इन्होंने जी ट्वेंटी बताया, पूछा था कि बताइए कौन सी ऐसी चार कंट्रियाँ जो जी ट्वेंटी के अंतर्गत आती हैं, ठीक। बिम्स्टेक को मैंने आपको याद करने के लिए बताया था, ठीक। सार्क का बताया था, जैसे B B I N maps, ठीक, वैसे बिम्स्टेक का भी बताया था, है ना। तो ये सब याद रखो आप। फिर किसान क्रेडिट कार्ड, अच्छा गवर्नमेंट बहुत टाइम से ही गई थी, हम तो कितने लाखों जो है एग्रीकल्चर लोन दे रहे हैं शॉर्ट टर्म और ये सब लाखों लोन दिया जा रहा है। इसी चक्कर में इस बार UPSC ने क्या किया, दो क्वेश्चन जो है डेडिकेटेड पूछ लिया, एक किसान कार्ड स्कीम से पूछ लिया और आपका एक आगे डीसीसीबी से पूछ लिया, डीसीसीबी, ठीक है। अब इकोनॉमी और से रिलेटेड था, अब यहाँ पे जो किसान क्रेडिट कार्ड है स्कीम है फिर से काफी करंट अफेयर में थी, तो उसके बारे में बेसिक आपको पढ़ना चाहिए। और जब आप पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे। तो दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है कि कंबाइंड हार्वेस्टर, ट्रैक्टर, मिनी ये सब जो है खरीदने के लिए नहीं है इसका, और ये शॉर्ट टर्म क्रेडिट दिया जाता है, ये चीजें यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, ठीक। इसके बाद आगे आज आगे वाला क्वेश्चन क्या है, देखो इन्फ्लेशन से क्वेश्चन है, और कितनी बार ये मैंने अपने ग्रुप में ही बताया और जो वीडियो में भी उसको बताया था कि डब्ल्यूपीआई नहीं, अब जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो कर रहा है नया इन्फ्लेशन महँगाई दर निकाल रहा है, वो सीपीआई भी निकाल रहा है। थर्ड वाला स्टेटमेंट आपका मान लीजिए हो गया, तो ये दो बच्चे, तो दोनों दो, ये दो दोनों में है, तो ए वाला ऑप्शन आपने वन वाला एक बार चेक कर लो कि weightage of food in CPI is higher than the weightage, हाँ तो बिल्कुल सही बात है। कंज्यूमर क्या है, वही तो फूड पे ज्यादा थोक जो आपका होता है थोक वाला ये प्राइस इंडेक्स, इसमें इतना वेटेज नहीं है फूड का, सीपीआई में ज्यादा है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। कई सारी चीजें कॉन्सेप्ट एक साथ इंटरलिंकिंग करके नहीं पढ़ोगे, कॉन्सेप्ट को नहीं मर्ज करोगे, पढ़ते समय क्वेश्चन फ्रेम अपने दिमाग में नहीं करोगे तो दिक्कत होगी। अब देखिए एक और आ गया आपका map based location based question है। कैस्पियन सी में आपसे अभी कह रहा था कि पढ़ो, अब इसमें इन्होंने खाली क्या पूछा है, कौन सी रिवर बताओ इसमें मार्जिनल वाटर बॉडीज में या फिर इसमें जाती है, ठीक। जैसे वोल्गा रिवर जो है कैस्पियन सी में जाती है, रशिया से होकर आ रही है। जैम्बेजी आपका जो इंडियन ओशन में जाती है, आपका South America, South Africa sorry जो है उसके पास से है, ठीक। साउथ सदर्न अफ्रीका कंटिनेंट भी और साउथ अफ्रीका जो है कंट्री भी उससे रिलेटेड जाती है। लोकेशन करो, मैपिंग की प्रैक्टिस करो, ठीक है? और इससे रिलेटेड देखो यहाँ पे एमएसपी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन उन्होंने पूछे थे। इकोनॉमी, ये बजट अगर किसी ने इकोनॉमिक सर्वे से कर रखा है, ट्रेंड वाले क्वेश्चन है ये, ठीक है? तो बहुत इजी क्वेश्चन थे अगर देखा जाए। और इसमें डी ऑप्शन इसमें होगा, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। सारे पल्सेस और इन सब के लिए बोल रहा है कि MSP is unlimited in any state, मतलब ये तो कोई अगर नहीं भी पढ़ा है तो थोड़ा कॉमन सेंस यूज करेगा तब भी इसको कर लेगा, ठीक। ये देखिए, ये मनी मार्केट, देखो एक होता है कैपिटल मार्केट जो कि आपका ये शेयर मार्केट सब है, ठीक। एक होता है मनी मार्केट, मनी मार्केट और इन सब में जो है आपका कमर्शियल पेपर, सर्टिफिकेट और डिपॉजिट, मतलब जितनी भी चीजें हो सकती थी ना उसने सभी पूछ लिए भाई इसमें, ठीक। इसमें जो है पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है इंडियन इकोनॉमी। आप देखो इकोनॉमी में तो मैं आप लोग से कहता हूं कि भैया जो भी इस तरह की चीजें आ रही है उसके बेसिक मतलब आपको पता होने चाहिए। वो टॉप ये क्या करेगा इन वर्डिंग से, कमर्शियल पेपर आपके आपने पढ़ा मान लीजिए पेपर में, न्यूज़पेपर में, कहीं पे भी करंट अफेयर में, उसको आप जाके देखो ना। आप देखो आरबीआई की वेबसाइट पे मैं आपको दे दे रहा हूं आरबीआई, ये लिंक कहां से पढ़ना है समझो, ऑफिशियल सोर्स को ही पढ़ो और उसमें भी जो है frequently asked question paper, sorry frequently asked question और अबाउट अस जरूर पढ़ा करो। अगर आप वहां जाके देखोगे तो आपको ये दिखे, ये समझ में आएगा कि उन्होंने तो स्टेटमेंट भी वहीं से उठा लिए, समझ रहे हो? क्योंकि UPSC वाले जो एग्जामिनर उनको भी कल को आप क्वेश्चन कोई गलत हो जाए या फिर उनको उठाना तो उनको पता है कि भाई यहाँ पे ऑफिशियल साइट पे दे रखा है, यहाँ से उठाने में कोई भी दिक्कत नहीं है। इकतालीसवें क्वेश्चन फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है और यह पूछा गया है कि लार्जली नॉन डेप्ट। अब इस वाले ऐसे टाइप के क्वेश्चन में जो आपकी डीप अंडरस्टैंडिंग और होगी तब, और उसके बाद आप जो मोस्ट अप्रोप्रिएट, मोस्ट अप्रोप्रिएट जो ऑप्शन आपको लगेगा तभी आप उसको चूज कर पाओगे डीप अंडरस्टैंडिंग के बाद। और वो यहाँ पे ये है कि ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो होता है वो ऋण नहीं बनाता है, ठीक है। और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जो होता है उसको हॉट मनी बोलते हैं, वो खाली जाता है शेयर मार्केट में लगता है, ठीक। आरबीआई के ही स्क्रिप्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में आप इसको भी देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपका देखो ट्रेंड वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक। ट्रेंड वाला क्वेश्चन जो है मैंने पिछली बार टेस्ट फाइव में मुझे याद भी है, इकोनॉमिक सर्वे का मैंने कराए भी थे कई सारे, अगर उसने वो किसी ने भी किया होगा तो आसानी से हो जाएगा। हमारे स्टडी फॉर civil services के उस पर पढ़ा भी हुआ है वो, ठीक। इसमें यह पूछा था रिसेंट ईयर में, रिसेंट ईयर में, रिसेंट ईयर में क्या हुआ है। उसमें क्या करना है आपको खाली ग्राफ ऐसे बना लिया करो कि हाँ ये बढ़ा है, कोई घटाई है, कोई कोई ऊपर बढ़ाई है, ठीक है ना, तो उससे आपको जो है याद रहेगा। Most one of the most easiest question West Texas Intermediate. अब क्या है, कई लोग पढ़ते होंगे क्रूड ऑयल का दाम, क्रूड ऑयल का दाम, क्रूड ऑयल का दाम घटा बढ़ा, ये बैरल वो बैरल, ठीक, लेकिन कौन कर रहा है वो ये है वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट। और UPSC इसी सब चीजों को कभी कभी पूछ लेता है, ऑब्जर्वेशन बेस्ड है भी, जो हमेशा हमारी आंखों के नीचे से गुजर तो रहा है लेकिन हमने कभी सोचा ये तो इतना कॉमन है इसको तो पढ़ने को जरूरत ही नहीं है, तो वहीं पे वहां पे आपको गच्चा दे देगा, ठीक। क्रूड ऑयल आंसर होगा। 44 का क्या है यहाँ पे, यहाँ पे उसने पूछा कि नॉन फाइनेंशियल डेप्ट, ठीक। अब ये वाला मॉडरेट हो सकता है, क्यों? क्योंकि उन्होंने पूछा कि जो वित्तीय गैर वित्तीय जो ऋण है उनमें से बताओ कौन कौन से, तो ट्रेजरी बिल्स तो कोई भी इसको कर सकता था। अब तीसरा है तो अब यहां से सी एंड डी में से एक है, ठीक है, सी एंड डी में से एक है तो तीन दोनों में हो गया, वन एंड टू में से अगर किसी ने इसको पढ़ा है, हाउसिंग लोन ले रहा है कोई, तो इसको कर सकता था। तो अगर आप लोग सेकंड रीडिंग कर रहे हो और ऐसे दो ऑप्शन में से आपको लग रहा है कि है, तो एक ऑप्शन जरूर चूज करना है। इसके बाद देखिए अभी मैंने आप लोग को बताया था कि ईरान न्यूक्लियर डील अभी कुछ दिन पहले करंट अफेयर बढ़ाया भी था, ठीक, कि ईरान न्यूक्लियर डील से रिलेटेड कुछ ना कुछ आएगा, पहले ही पिछले साल भी बताया था। अब उसने क्या किया, न्यूक्लियर डील के पीछे जो है आईएईए एक वहां पे एक वो है फोर्डो करके, ठीक, फोर्डो करके है, वहाँ पे उन्होंने क्या किया है, ईरान ने कुछ अपना बना रखा है सिस्टम, न्यूक्लियर पावर प्लांट वैसा, तो वहाँ पे आईएईए को नहीं जाने देना है। अब उन्होंने क्या किया कि ईरान न्यूक्लियर डील, इंडिया, ये सब हटा के उन्होंने इसको इंडिया से जोड़ा और पूछा कि बताओ आईएईए के सेफ गार्ड से रिलेटेड क्या है। उसने बैकग्राउंड से पूछा क्वेश्चन, ठीक, इसलिए करंट अफेयर को बैकग्राउंड से जोड़ते हुए आप लोग को पढ़ना चाहिए, ठीक। ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी, आईआर और इन सबसे रिलेटेड था। ट्रिप्स पे काफी बात हो चुकी थी। डब्ल्यूटीओ से देखो हर साल एक क्वेश्चन पूछता है, और यहाँ पे अगर किसी ने भी ट्रिप्स अगर पढ़ा है, ठीक, ब्लू बॉक्स, ग्रीन बॉक्स, ये सब पढ़ा है, तो ट्रिम्स भी जरूर पढ़ा होगा, ठीक। डब्ल्यूटीओ मैंने बोला भी था, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछेगा ही पूछेगा। ट्रिप से, ट्रिम्स से देखिए क्वेश्चन पूछ लिया। ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा, सी ऑप्शन यहाँ पे सही है। They apply to investment measures related to trade in both goods and services, क्या ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। आपका देखिए फिर से आ गया, अगर आरबीआई डिसाइड कर ले कि उसको एक्सपेंस, देखो पूछना उसको क्या है आरबी, UPSC को कि कंट्रैक्शनरी मतलब कि लिक्विडिटी कम कर दे, मतलब कि लोगों के हाथ में पैसे की सप्लाई कम कर दे, सीधी बात है इकोनॉमी में, तो उसको पूछना है कॉन्ट्रैक्शनरी, कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी। लेकिन उसने क्या पूछा, देखो यही घुमाता है वो, वो देखना चाहता है कि आप प्रेशर, प्रेशर सिचुएशन में काम कैसे करते हो, कि आरबीआई अगर ये डिसाइड कर ले कि उसको एक्सपेंशनरी पॉलिसी करनी है, मॉनेटरी पॉलिसी, तो वो कौन से इनमें से चीजें नहीं करेगा, नहीं करेगा। तभी मैं आपसे कहता हूँ ट्रू पूछा है कि फॉल्स पूछा है, हाँ पूछा है कि ना पूछा है, ये सब ध्यान दो, तभी आपका जो है सिली मिस्टेक नहीं होगी, ठीक। तो उन्होंने पूछना क्या था उसे कि कॉन्टेक्ट नहीं, अगर वो डायरेक्टली बोल लेता तो सब क्वेश्चन कर लेते, लेकिन उसने क्या किया, उसने कहा नहीं हम तो हैं खिलाड़ी, तो हम पूछेंगे और हम देखेंगे कि कौन जो है सही इस तरीके से भी काम कर सकता है। तो उसने नहीं वाला पूछा है, तो उसमें सिंपल सी बात है कि जो इस, आपका जो है मनी सप्लाई को कम कर रहा हो, लिक्विडिटी जो है लो कर रहा हो, वही वाला होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है बी हो जाएगा। ये वाला एमएसएफ बढ़ाने से, एमएसएफ क्या है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो क्या है, सब कुछ बताया हुआ है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं, ऑडियो में भी सुन सकते हैं। आपका देखिए अब मेंस का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंस में एलपीजी रिफॉर्म्स का डायरेक्टली मेंशन्ड है, वहीं से देखिए क्वेश्चन पूछ लिया गया है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पे अभी कुछ नीति आयोग का एक पेपर भी आया था, चेंजिंग स्ट्रक्चर ऑफ रूरल इकोनॉमी, ठीक, 2017 का है ये, लेकिन भाई है, ठीक, एलपीजी रिफॉर्म और रूरल इकोनॉमी को जोड़ के क्वेश्चन था। अब जिसने भी नीति आयोग ये पढ़ा होगा तो आराम से कर लेगा। तो ये मॉडरेट टू हाई में आएगा ये, इसका आंसर बी होगा, ठीक, इसका आंसर बी है। अच्छा थोड़ा सा अगर कोई ध्यान भी दे तो इसमें जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि percentage share of rural areas in workforce. अब इसमें आपको देखो किसी जिसको अगर मान लीजिए उसको नहीं भी आता है आंसर डिराइव करना, तो उसको पता होना चाहिए वर्कफोर्स क्या होती है, ठीक, क्या इसमें एम्प्लॉयड, एम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड दोनों आते हैं कि सिर्फ एम्प्लॉयड आता है, क्या है, ये सारी चीजें बताओगे और ये एनसीईआरटी से ही आएगा। अब देखिए डीसीसीबी जो है एग्रीकल्चर से लोन वाली जो बात मैंने बताई थी ना आपको पहले, वही उसने पूछ लिया उससे रिलेटेड कि भाई short term credit delivery agriculture sector में डीसीसीबी के थ्रू जो है डिलीवर की जाती है। उनका इन्होंने पूछा है कि बताओ शेड्यूल कमर्शियल बैंक और आरआरबी से ज्यादा है कि कम है, ठीक, यहाँ पे करेक्ट पूछा गया है। और यहाँ से मोर क्रेडिट बता रहे हैं कि डीसीसीबी ज्यादा क्रेडिट देते हैं, तो ऐसा नहीं है, ये शेड्यूल कमर्शियल बैंक एंड, क्योंकि एंड है तो दोनों को जोड़ के है, तो आरआरबी से ज्यादा नहीं है बल्कि कम है, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका।
आपको आरबीआई की वेबसाइट पे देखना चाहिए एक बार जाके ये सारी चीजें भी, क्या वो रिपोर्ट आ रही है, क्या है। करंट अफेयर एक बार पढ़ो तो उसको फिर बैकग्राउंड से जाके जोड़ के जरूर चेक करो प्लीज, ठीक है। अब ये साइबर इंश्योरेंस से रिलेटेड था, अब इंडिया में डिजिटल इकोनॉमी की बात चल रही है, सब कुछ है। अब आपको डिजिटल की बात आए तो आपको ये भी होना चाहिए यार मेरे पैसे लुट जाए। रोज cyber security GS three paper mains के सिलेबस में साइबर सिक्योरिटी, ये सब कुछ रोज बात हो रही है। तो आपने कभी सोचा यार कि मेरा अगर लुट जाए तो क्या कुछ इंश्योरेंस होना चाहिए मेरे पास? अगर आपने ऐसे सोचा, पढ़ते समय टॉपिक क्वेश्चन फ्रेम किया और फिर आप गए, आपने इसको यहाँ पे सर्च किया और फिर जो मोस्ट रेलिवेंट सोर्स आपको लगे वहां से आप इसके बारे में पढ़ेंगे, और वहीं अगर इस तरीके से आप जब करते चलोगे तो क्वेश्चंस फंसेंगे एग्जाम में, और जब फंसेंगे तो आप नहीं फंसेंगे, आप आगे बढ़ जाएंगे, आगे निकल जाएंगे, कट ऑफ क्लियर करेंगे आसानी से। यहाँ पे बी ऑप्शन सही है, सेकंड वाला गलत है। Cost of a new computer if some miscreant wilfully damages if proof so, मतलब आपको ये मिल जाएगा नया कॉस्ट, तो ये लेकिन ऐसे आप नहीं गेस नहीं कर सकते, आपका ये पढ़ा होना चाहिए। विद अब कार्बन नैनो ट्यूब से रिलेटेड यहाँ पे पूछा गया है। अब देखिए ये फ्यूचर, अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो मैंने आपको ट्रिक बताई थी, अब यहाँ पे कितनी, ये हर बार सही नहीं होगी, पहले बता दे रहा हूँ, डिस्क्लेमर है, लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी से एप्लीकेशन बेस से टेक्नोलॉजी का बेसिक पता होना चाहिए, पीएचडी नहीं करना चाहिए। फ्यूचर टेक्नोलॉजी जो होगी वो UPSC पूछता है। आपका करंट अफेयर और गवर्नमेंट वेबसाइट से आप इसको निकाल सकते हो। आप देखो ट्रिक क्या है यहाँ पे, ट्रिक ये थी can be वाली, कार्बन नैनोट्यूब कंसिडर करो कि कौन कौन से इसमें हो सकते हैं, करेक्ट पूछा गया can be, हाँ ठीक बात, पढ़ना जरूर, ऐसा ना can be पढ़ा और उसको मान लिया सही है। Use as a carrier of drugs and antigen in the human body सही है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए बिल्कुल ही ऊट पटांग बिल्कुल गलत दिखे लगे। Can be, can be, can be, ठीक, आर बायोडिग्रेडेबल, और यहाँ पे इसका देखो ज्यादातर देखना इसका डी ऑप्शन होगा, ठीक। पहला वाला ये वाला क्वेश्चन हो गया। फिर उसके बाद आपने स्प्रे कर रहे हो, इसमें प्रेजेंट लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी के अनुसार ड्रोन से हम कौन कौन से कर सकते हैं काम, ठीक। तो यहाँ पे स्प्रे कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, वोल्केनो इंस्पेक्ट कर सकते हो, ये तो वीडियो अगर किसी ने देखा हो। अच्छा UPSC जो है वो मेरे ख्याल से डिस्कवरी चैनल और नेट जियो चैनल बहुत देखता है। पीछे मैं अभी एक दिन डिस्कवरी चैनल पे देख रहा था, तो वहां पे गुजरात में एक होता है खड़ाई कैमल होते हैं, खड़ाई कैमल, वो स्विमिंग कैमल्स होते हैं। तो एक ही वीडियो में मुझे ऐसा लगा कि प्रीवियस क्वेश्चन अगर किसी ने देखा और वाला, वो वाला एपिसोड एक देख ले चालीस मिनट का, तो कम से कम जो है दो तीन क्वेश्चन जो है UPSC ने लग रहा है वो एग्जामिनर वो बैठ के देख रहा होगा और उसने वहीं से दो तीन क्वेश्चन बना दिए। एक स्विमिंग, ये स्विमिंग कैमल वाला बना दिया, एक सॉल्ट मार्शेस वाला था कुछ वो बना दिया। तो आ, मतलब वो लिंक अगर मुझे मिला तो मैं दे दूंगा पेड ग्रुप में। तो मतलब मुझे ये चीज लगता है, वैसे भी जो एग्जामिनर है वो भी तो अपने इर्द गिर्द सबसे चीजों से निकालते हैं ना, ऑब्जर्वेशन बेस तो उनका भी है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन होगा इसका, ठीक। साइंस एंड टेक्नोलॉजी से मैट्रिक वही वाली चीजें कौन कौन से कर सकता है, सब कर सकता है ये ड्रोन। फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी वाली बातें हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी फिर से क्वेश्चन आ गया, अब ये स्पेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। मैंने आप लोगों को लीजा फाइट पाथ फाइंडर, लीजा, आप देखो यहाँ पे दो दे रखा है और आसपास के दे रखे हैं, तो आप लोग को थोड़ा सा सतर्क हो जाना चाहिए। हमेशा ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन आप लोग इसको कर सकते हो कि हाँ भाई इन दो में से एक है। तो अगर आपके क्वेश्चन गलत हो रहे हो सेकंड रीडिंग में, आप क्या करो कि इसमें से एक मार्क करके आ जाओ। इवॉल्व पे अगर आपने मार्क किया और स्पेस टेक्नोलॉजी में तो क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, हर साल पूछेगा, इस साल भी काफी हो रहा है, इन पे हर साल ज्यादातर पूछता है। तो अब देखो UPSC जो है अनप्रेडिक्टेबल पब्लिक सर्विस कमीशन है, बट फिर भी कुछ चीजें उसकी लगातार आ रही हैं, ठीक है। रिपोर्ट से अब क्या है कि इधर इंडेक्स और वो सब नहीं उसने पूछा, इंडेक्स और रिपोर्ट से, लेकिन कि भैया बताओ कौन पब्लिश करता है, इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आया, लेकिन लगातार पूछ रहा था, ठीक। साइंस एंड टेक्नोलॉजी से फिर से क्वेश्चन है, करेक्ट पूछा गया, जेनेटिक चेंजेस पूछे गए। अब देखो ये जो है थ्री बेबी वाला वाला था ना, प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स, ये बेसिक आपको ये वाले आनी चाहिए बायोटेक्नोलॉजी की और ये सारे से, ठीक। अगर आपने इसको बेसिक कर रखा है तो फिर भी देखो यहाँ पे इसका भी आंसर डी है, ठीक है। अब देखो ये अब कई सारी वैक्सीन की बातें चल रही हैं कोविड के चक्कर में, उन्होंने कॉन्जुगेट वैक्सीन ये हमने अपने टेस्ट सीरीज में करवाया भी था, कई सारे जो पीछे क्वेश्चन वो सारे बहुत सारे टेस्ट सीरीज में भी क्वेश्चन थे। ये न्यूमोकोकल नहीं था लेकिन कॉन्जुगेट वैक्सीन से था, ठीक। इसका आंसर जो है बी होगा। Vaccine have no side effect. अब देखो एब्सोल्यूट वर्ड है तो आपको समझ आना चाहिए कि और नो एलर्जिक, अगर आपने नहीं भी पढ़ा मान लो और UPSC करता है मान लो कि उसने ऐसा कुछ पूछ लिया कि बहुत ही कठिन, लेकिन आप ऐसा नहीं है कि आपने ऊपर पढ़ा आपने कहा अरे यार ये क्या हो गया छोड़ो नहीं करेंगे, ठीक। पहली बार में आपको लग रहा है तो कोई बात नहीं, सेकंड रीडिंग में जरूर उसको कर लेना। देखो अब आपने ये एब्सोल्यूट वर्डिंग की वजह से ये तीसरा वाला आप काट सकते हो आराम से, ठीक। तो आप ये दो ऑप्शन आपने कर लिए, दो ऑप्शन बचे तो आप इसमें से निकाल लो। एलिमिनेशन इसी को कहते हैं मेथड। और ये अगर आपने सीख लिया, मतलब मैं नहीं कह रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं बिल्कुल भी कि सिर्फ ये आपने सीख लिया तो बस पेपर देने चले जाओ, लेकिन आपको ये बचा के पार नैया पार कराने के लिए बहुत जरूरी है। पढ़ना तो पड़ेगा ही, पढ़ना भी कैसे वो सब कुछ मैं इसमें बता रहा हूं, ध्यान से सुनते रहिए, ठीक। पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर ये किससे संबंधित है? आपका डिजिटल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित है। अभी रिसेंटली जो है डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट और ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर ये सब कुछ इन्होंने किया है। अच्छा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर से पीछे मैंने देखा स्पाइस UPSC जो एक, एक बार मुझे ऐसा लगता है ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को खोलता है वेबसाइट और वहां पे जाके, इसलिए मैं कह रहा हूँ वेबसाइट जरूर पढ़ो, वहां पे जाके कोई भी नई चीज या फिर इंटरेस्टिंग चीज या फिर पूरे जो है इंडिया में नेशनल लेवल पे इंपॉर्टेंट चीज है उसको देखता है और वहां से क्वेश्चन पूछ लेता है। तो डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट क्या होता है? जैसे आप हस्ताक्षर करते हो किसी डॉक्यूमेंट्स पे, फिर आपके खुद से करते हो जाके, वैसे जो डिजिटली फॉर्मेट में कहीं पे आपके जो है सर्टिफिकेट कोई भी सिग्नेचर चाहिए तो आप डीएससी के थ्रू कर सकते हो, उसी से रिलेटेड ये है। तो आपको ministry of corporate affair website छान डालो, प्रोग्राम में जाके, अबाउट अस में जाके, एफएक्यू, ये जरूर देखना चाहिए आपको। कुछ और जो है जैसे विकास पीडिया है, ये भी अच्छी एक वेबसाइट है। हर चीज नहीं है कि आपका पहला पेज खोला पढ़ने लग गए, जो भी न्यूज में आ रहा है कुछ है तो ग्रे एरिया मिटाओ और उसके मतलब एक बार जो है बेसिक बेसिक सारी चीजें पढ़ी हुई आपकी आंखों नीचे जाना जरूरी है, ठीक है। अब ये देखो जनरल साइंस है, क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी में डायरेक्ट दे रखा है कि जनरल डिफरेंस क्या है प्लांट और एनिमल सेल के बीच में, इसका आंसर सी होगा, ठीक। आपका 58 वाला जो है बेंजीन पोल्यूशन से, अब पोल्यूशन आना था, मैंने आप लोग से कहा भी था कि पोल्यूशन आएगा आएगा आएगा, जरूर क्वेश्चन आएगा, प्लास्टिक एयर सब कुछ, लेकिन उसने भी थोड़ा खेला, बेंजीन पोल्यूशन पूछ लिया। अब इसमें से यहाँ पे देखो डी ऑप्शन इसका सही है, आपका छठा वाला जो है ये सॉरी मतलब इसमें पांचों जो है वो होंगे इसके अंतर्गत आएंगे, रीजन है या फिर फैक्टर्स है, ठीक है। आपका ये वाला थोड़ा सा मीडियम टू हार्ड में आएगा आपका, ठीक। अब अब देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, आपसे सोचने के लिए पे मजबूर कर रहा है, कह रहा है कि अगर कोई और ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हो जाए नियर फ्यूचर में, तो क्या एक्शन, क्या पॉलिसीज, क्या नीतियाँ हमें करनी पड़ेंगी कि इंडिया को इम्यून कर लें, उन्मुक्ति प्रदान कर सके। तो शॉर्ट टर्म हम ना लें फॉरेन बोरोइंग, बिल्कुल सही बात है। Opening of more foreign banks, क्या जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस है तो more financial bank, foreign bank खोलना जरूरी है क्या? मतलब ये आपको लगता है? अगर ऐसा है और आपको एक भी, कई सारे आपने चीजें सोची, एक भी नहीं सही लग रही है और नॉट पूछा है, ठीक, तो आप उसको जो है नहीं मानो, उसको क्रॉस कर लो। और आपको ऐसा लगे क्या पूछा है, कैन भी पूछा गया है, ठीक है, और उसमें आपको कई सारे देख रहे हो, उसमें से एक भी अगर हो जाए तो वो वाला ऑप्शन स्टेटमेंट सही है, ठीक। इसी तरीके से फुल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी, ये मैंने आप लोग को अलग से पढ़ाया भी था, याद आ रहा है, ठीक, पेड ग्रुप में अलग से बताया भी था, कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी फुल अगर आप कर रहे हो तो क्या क्या दिक्कतें हैं, लोग कभी भी आके पैसा ला के और फिर कभी पैसा लेके भी जा सकते हो तो और ज्यादा दिक्कत होगी, समझ रहे हो। तो ए ऑप्शन इसका यहाँ पे सही होगा। इकोनॉमी के बहुत, economy, history, polity, modern history बहुत इजी क्वेश्चन थे। अब देखो यहाँ पे क्या है, मनी सप्लाई से, मनी सप्लाई कितनी बार क्वेश्चन टेस्ट में भी पूछा मैंने, अलग से समझाया। यहाँ पे डिमांड डिपॉजिट और आपका जो है कैश और demand deposit, in cash from your deposit account at your bank, the immediate effect क्या होगा एग्रीगेट मनी सप्लाई पे, अगर आप विड्रॉ कर लो एक लाख रुपए इन कैश। अच्छा, डिमांड डिपॉजिट हो चाहे कैश हो, ये दोनों एक ही उस पे आते हैं, ठीक, मनी सप्लाई के उसमें लेवल पे। तो आप चाहे कैश में इसको रखो चाहे डिमांड डिपॉजिट रखो, इसको इससे कन्वर्ट कर लो या फिर इससे कन्वर्ट कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए इसका ऑप्शन डी होगा, ठीक। जो कॉन्सेप्ट पढ़ोगे उसको एप्लीकेशन वो वहाँ पे पूछेगा, क्यों? क्योंकि आपको जब आप कल आईएएस बनोगे, आईपीएस, तो आपको जो चीजें थ्योरी में आपने पढ़ी हुई हैं उनका अप्लाई करना होगा आपको ग्राउंड पे। तो अभी भी तो वो चेक करेगा ना यार कि कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, खाली रिक्रूटमेंट ऐसे तो थोड़ी ना कर रहा है वो, उसके पीछे उसकी पूरी थिंकिंग है, ठीक। अब यहाँ पे कल्चरल हिस्ट्री से रिलेटेड जो है डिस्क्रिप्शन, अब परमताज पूछा गया है यहाँ पे, इसका आंसर जो है वो तो ये है कि आपका whose attainment led to the Bodhisattva path. अब हर साल बुद्धिज्म, जैनिज्म, भक्तिज्म, सूफिज्म इनसे पूछता तो है, लेकिन ये वाला यार इन्होंने थोड़ा सा ये, ये ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं इसके सोर्स क्या है, ego satisfaction of the examiner, ठीक, इनका ये सोर्स है। ये एग्जामिनर ने जो अपनी ब्रॉड रीडिंग बहुत करी और बच्चों से मजा लेने के लिए और उनको प्रेशर डालने के लिए जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो होते हैं। अच्छा, अब हिस्ट्री में कुछ क्वेश्चन जो है हार्ड भी हैं इस तरीके के, और मैं देखा हिस्ट्री में UPSC जो व्यूमन वाले हैं या फिर पर्सनालिटीज में ध्यान दे रहा है, और पर्सनालिटीज में भी आपकी व्यूमन वाले, सॉरी व्यूमन वाले जो हैं पर्सनालिटीज उन पे ध्यान दे रहा है। पहले ईपीएफओ में भी उसने कई सारे पूछे, अब इधर भी पूछ रहा है। तो ये रखमाबाई केस है अठारह सौ चौरासी वाला, उससे यहाँ पे पूछा था, इसका आंसर बी है। ये टफ था क्वेश्चन, ठीक। अब देखो, लेकिन यहाँ से सीख हमें क्या लेनी है जिसके लिए हम लोग वीडियो देख रहे हैं कि हमें रन ऐसे इरेटिक क्वेश्चन के बीच में, इरेटिक, ठीक है, के पीछे नहीं दौड़ना है। और, और मान लीजिए ये हमें कहीं भी किसी एक बुक में मिल गया, बहुत बड़ी रेफरेंस बुक या कोई पीएचडी वाली बुक या फिर कोई रिसर्च गेट या फिर इस टाइप पे, आप उसको लगे हो पढ़ने, एक क्वेश्चन के लिए आपने दस किताबें पढ़ डाली, ये चीज ठीक नहीं है। मोस्ट रेलेवेंट बुक पढ़ो, मॉडर्न इंडस्ट्री के लिए spectrum बहुत अच्छी है, हमारी पीडीएफ भी ऑलरेडी दी गई है, हमारा वीडियो भी पड़ा हुआ है, पापा वीडियो आप उसको देखो, वहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। वो उतना ही टाइम लगा कि आप एक क्वेश्चन करना चाहते हो कि दस क्वेश्चन करना चाहते हो, ये थोड़ा सा लॉजिकल और चीजें हैं, क्योंकि कल को भी आपको देखना है कि आपके पास कई सारे काम आपको करने के होंगे, लेकिन आप प्रायोरिटाइज किसे करोगे, जो सबसे ज्यादा जरूरी है और जो सबसे ज्यादा फायदेमंद है। तो कॉस्ट बेनिफिट रेशियो को देखते हुए डिसीजन आपको लेना पड़ेगा। इंडिगो कल्टीवेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ईजी एनसीईआरटी क्लास एट्थ में दे रखा है। हमारे हमने आपको जो है फैब एक्सरसाइज जो हमारे पेड ग्रुप में दे रखा है फाउंडेशन बेसिक बिल्डिंग एक्सरसाइज उसमें भी ये चीज बता रखी है कैसे पढ़ना है आपके लिए। देखो वेलेस्ले ने ये फोर्ट विलियम कॉलेज क्यों बनाया था, इतने इजी क्वेश्चन है। spectrum में डेवलप, अब देखो development of education, development of press, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाले चैप्टर्स, इनको पढ़ लेना, इसका ऑप्शन डी है, ठीक। उलगुलन मतलब कितना इजी क्वेश्चन है, कितना बिरसा मुंडा रिवॉल्ट है, जो bpsc वाले उन्होंने तो तुरंत क्वेश्चन देखने से पहले वो मतलब कर लिया होगा क्वेश्चन, ठीक। इसके बाद देखो हिस्ट्री क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन थे, एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री, लेकिन उसको मैं आर्ट आर्किटेक्चर कल्चर और एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से करना है। एनसीईआरटी सिक्स क्लास की जो है स्कॉलर लिटरेचर से बात हो रही है, पाणिनि शुंगा, अब देखो कंपैरिजन पूछ लिया उन्होंने, ठीक है, कंपैरिजन पूछ लिया, कालिदास किससे रिलेटेड थे, ठीक, जो ये लिटरेचर थे स्कॉलर्स थे ये किसके अंतर्गत थे ये पूछा गया। अब देखो ये लोग क्या है, ये प्रबंधन में इनके यहाँ प्रशासन में लोग ये रहते थे इन राजाओं के। वैसे ही आपको आर्ट एंड कल्चर मैं तभी तो बोल रहा हूँ ना, एडमिनिस्ट्रेशन ये सब देखने चाहिए। साथ ही साथ कोई इंस्टीट्यूशन था, कोई कॉइनेज, कोई भी चीजें हैं उन पे ध्यान दो, ना कि सिर्फ पढ़ते चले जाओ, ठीक है, इंटरलिंकिंग करनी पड़ेगी। पिछले वाले क्वेश्चन का आंसर सी था, ठीक। इसके बाद जो है आपका टेक्नोलॉजी, अच्छा pro nuclear transfer reproductive technology है ये, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे थे। अब आप लोग को बताना था कि इसमें से कौन सा सही है, तो मोस्ट अप्रोप्रिएट यहाँ पे कौन सा लग रहा है, माइटोकॉन्ड्रियल डिजीज इन ऑफस्प्रिंग, ठीक, संतान में सूत्र कर्णिका वाले रोगों का निरोध, ठीक, तो ये जो है इससे रिलेटेड था, ये थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन था, समझ में आएगी बात, हार्ड क्वेश्चन था, डॉक्टर वाले खुश हो गए होंगे इसमें। कुछ क्वेश्चन मतलब जो है UPSC इतना डाइवर्सिफाई उसको करना है ना, पैन इंडिया बनाना है, तो ऐसा है कि अगर आप लोग को ऐसा क्वेश्चन मिल जाए तो कुछ लोग खुश हो रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप लोग को मैक्सिमम क्वेश्चन करके कट ऑफ क्लियर करना है, पीएचडी नहीं करनी है। अब ऐसे क्वेश्चन के लिए आप जो है पता चला डॉक्टर बनने जा रहे हो, तो ये काम नहीं करना, डॉक्टर वालों को थोड़ा उनको भी खुश होने दो, बाकी जगह जो इंजीनियर खुश होने दो, मतलब और जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन करेगा सबसे ज्यादा वो खुश रहेगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कितनी बार बोला, आएगा ही आएगा, और इतना इजी क्वेश्चन है, डी ऑप्शन है पहले ही। फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी एप्लीकेशन बेस्ड है, जो ट्रिक मैंने बताई थी वो वहीं से रिलेटेड है, देखो डी ऑप्शन है यहाँ का। अब ऐसा नहीं कि वहाँ देखते हैं आप डी लगा देना, डिस्क्लेमर है भाई साहब, ऐसा नहीं करना कि बिल्कुल। अभी प्रेजेंट स्टेट जो डेवलपमेंट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, उससे इफेक्टिवली क्या किया सकता है, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को नीचे किया सकता है इंडस्ट्री यूनिट के, डायग्नोस किया जाता है, डिजीज को किया सकता है। अगर आप ऐसी टेक्नोलॉजीज के आप एप्लीकेशन में एडवांटेज आपका डिसएडवांटेज ये सब देखोगे तो ईजिली ये वाला आप कर लेते। आपने देखो one two three four five सब है इसमें, ठीक। एस एन टी, ठीक, एस एन टी आपका पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमी, बहुत ही, और जिसने ज्योग्राफी मैंने कई बार बोला था, ज्योग्राफी के वजह से भले ही ना करो, लेकिन लोकेशन बेस्ड ऑब्जर्वेशन बेस्ड वाले क्वेश्चन करोगे तो आपका इजी हो जाएगा। अब देखो विजुअल लाइट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज बात हो रही है, ठीक, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ये भी क्वेश्चन है। अब यहाँ पे क्या करना था, इन्होंने सी ऑप्शन यहाँ पे दिया है, दूसरा वाला गलत क्यों है इसे समझ लेना। विजुअल लाइट, अब देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक spectrum जो है, मैं आप लोग से बार बार कह रहा हूं उसको देख लो, इसके बारे में पढ़ लो, ठीक है, जरूरी है, बताया भी था पेड ग्रुप में सब कुछ किया हुआ है। Visible light communication long range optical wireless communication के लिए तो हो ही नहीं सकता है, ठीक, इसीलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत है, और सेकंड स्टेटमेंट सिर्फ सी वाले में नहीं है, इसलिए सी ऑप्शन सही है। बाकी सब में जो है इसका VLC has no electromagnetic आपका इंटरफेरेंस, ठीक है ना, और आपका जो है VLC can transfer visual light communication का बात हो रही है, can transfer transmit large amount of data faster than Bluetooth, बिल्कुल सही बात है, ठीक। ये अभी पीछे करंट अफेयर में थी, तो इसके बारे में आपको बेसिक थोड़ा बैकग्राउंड पढ़ना चाहिए। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बताया भी था कि अब जैसे मैं लास्ट के दिनों में पेड ग्रुप में मैंने ये भी बताया था कि कौन कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लास्ट टाइम में कम टाइम होता है तो सारी चीजें तो आप पूरा सिलेबस तो पढ़ नहीं सकते, तो कुछ जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाले हैं वो मैं हम लोग यहाँ बताते हैं। तो उसकी वजह से क्या है कि आप लोग अगर उसको भी करके जाओ तो आपके नंबर कम टाइम में ज्यादा चीजें कवर कर लो, फैक्टुअली हो सकता है आंसर। अब यहाँ पे भी देखो इसका ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से सेकंड स्टेटमेंट गलत है, बाकी फर्स्ट एंड थ्री सही है। अब क्या कह रहा है, structure design of blockchain is such that all the data in it are about crypto currency only. अब देखो आज भी मैंने आप लोग बताया था तो, और पहले भी बताया था कि सिर्फ क्रिप्टो करेंसी के लिए थोड़ा है टेक्नोलॉजी। आंध्र प्रदेश ने, यूएई ने अपने गवर्नेंस के लिए कितनी जगह बताई, ओनली एब्सोल्यूट वर्ड जो है ना, इनको ध्यान रखना, ठीक। पूरा क्वेश्चन जरूर पढ़ना, एक एक शब्द पढ़ना जरूरी है, ठीक। लेकिन पहले रीडिंग में सिर्फ वही वाले करना जो आपको बिल्कुल एकदम करेक्ट आते हो। अब देखिए ये मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है, मैच ऑफ द फॉलोइंग पूछा गया है, और आपका ये ये इसमें है कि औरांग बताइए क्या है, बा, बानियान बेनियान क्या है, मिरासीदार क्या है। अब ये किसमें आ रहे हैं कि आपके लोग हैं जो काम करते थे, ठीक है। ये एनसीईआरटी अवर पास जो थ्री वाला है उसमें ऑलरेडी दे रखा बी ऑप्शन होगा इसका सही। सेवेंटी सेकेंड क्वेश्चन पे आ जाते हैं, आर्ट एंड आर्किटेक्चर क्वेश्चन है, रिलीजियस हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया है। और आप देखिए अल बाशम मैंने यहाँ पे नाम लिखा तो है सिर्फ इसलिए कि यहाँ पे ये मिल गया है तो, लेकिन आप इसको पढ़ने जाओ 900 पेज की है, एक दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक। और उसके लिए आप लोग जो है कम से कम इसको जो है पंद्रह दिन पढ़ेंगे, कोई फायदा नहीं है, ठीक। हार्ड टाइप का क्वेश्चन था। आप देखो बुद्धिज्म से ये भी है क्वेश्चन, लेकिन इस बार आप ये लोग थोड़ा सा बुद्धिज्म में अंदर जाके पूछ रहे हैं। बुद्धिज्म अगर आप लोग चाहो तो भाई ये वाली अल बाशम से क्या कर सकते हो, आप सिलेक्टिव रीडिंग करनी है, तरीका बताना आगे के लिए कैसे करना है कि आप लोग इस बुक से आगे बुद्धिज्म, जैनिज्म ये सारी चीजें पढ़ लो, भक्तिज्म, सूफिज्म, ठीक, बस बस इसके अलावा नहीं पढ़ने की जरूरत है। अगर उसमें इन वाले टॉपिक, क्योंकि ये स्टैटिक सब्जेक्ट है हिस्ट्री, कहां से क्या बुद्धिज्म से अभी ये कुछ नई चीज निकलवा सकता है क्या? नहीं, तो और ज्यादा डीप में जाके कुछ ये पूछ रहा है, बस ये चीजें है। UPSC भी तो उसको भी तो क्वेश्चन बनाने हैं ना, आपको क्वेश्चन बनाने का टास्क दिया जाए आप दस नहीं बना पाओगे अगर आपकी मतलब आदत नहीं है, और दस बनाने के बाद आप फिर क्या करोगे, और घुसोगे अंदर जाके, क्योंकि वहां से क्वेश्चन उस एरिया से क्वेश्चन देना ही देना है, ठीक। पहले इंडस्ट्रियल रिलेशन का क्या इंपैक्ट है, अब इंडस्ट्रियल रिलेशन का इंडिया के पर क्या इंपैक्ट पड़ा, मॉडर्न इंडस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया है, spectrum में भी इसके बारे में बताया गया है, हमारे पापा वीडियो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से उसमें बताया गया, इसका ऑप्शन सी है। मतलब ये तो इजी में आ जाएगा। इंडियन हैंडीक्राफ्ट जो है रियून्ड कर दिए गए थे, सीधी बात है। फिर से देखिए मिडवल इंडस्ट्री से, लेकिन इसको कैसे पढ़ना है, art, architecture, administration and culture के पर्सपेक्टिव पढ़ना है। आपकी कई सारे पूछेंगे क्रोनोलॉजी, कितनी बार बोला भैया क्रोनोलॉजी करना है, करना है, करना है। हिस्ट्री में जैसे ज्योग्राफी में कई सारे क्वेश्चन आप लोग मैप बुक से, मैप ऑब्जर्वेशन उसके थ्रू कर सकते हो ना, वैसे हिस्ट्री में आप लोग क्रोनोलॉजी याद करके भी एक दो क्वेश्चन आराम से कर सकते हो एग्जाम में, ठीक। एनसीईआरटी क्लास सेवंथ में इसके बारे में ऑलरेडी दे रखा है, इसका आंसर जो है सही क्या है, सी है, टू फोर वन थ्री, ठीक। इसके बाद आपका हुंडी, आप देखो हुंडी वाली जो चीज है वैसे तो मिडिवल इंडियन हिस्ट्री में दे रखा है, कल्चर से दे रखा है, लेकिन आरबीआई की वेबसाइट पे अगर आप लोग जाओगे लिंक है, चाहो तो उसको ऐसे लिख लेना, वहां पे कॉइनेज, आपका जो है करेंसी म्यूजियम, ये UPSC ने मतलब आरबीआई की वेबसाइट पे दे रखा है, इसको जाके जरा देखो एक बार, पढ़ो। UPSC ने पहले भी कॉइनेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था जो कि यहाँ से डायरेक्टली किया सकता था, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कल्चर की एक नई एनसीईआरटी आ गई है, उसको आप लोग जो है डाउनलोड कर लेना, उससे जो पढ़ लेना, ठीक। आर्ट एंड आर्किटेक्चर वाली तो ऑलरेडी है क्लास इलेवेंथ वाली, उसके अलावा एक आ गई है, ठीक। तो यहाँ पे जो है आपका ऑप्शन सी होगा। बिल ऑफ एक्सचेंज था, बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है बताओ, अकाउंटेंसी वालों को तो बहुत ईजी लगेगा, बाकी क्या होता है आप लोग बताना है, ठीक है। इसके बाद क्या है कि आपका ये देखो टफ था क्वेश्चन, ये सखाराम गणेश दोष का, अभी पर्सनालिटी से उन्होंने क्वेश्चन पूछा, इनका यही है इरेटिक क्वेश्चन था, ये वाला हार्ड क्वेश्चन था, ईगो सेटिस्फेक्शन वाला क्वेश्चन था एग्जामिनर के कि देखो बच्चों को छक्का मारा हमने, ठीक है। इसका ए ऑप्शन होगा, थर्ड वाला सही नहीं है, ठीक। आगे चलते हैं, गांधी इरविन पैक्ट। अरे देखते ही आप लोग की मतलब बाँछें खिल जानी चाहिए कि यार कोई दिक्कत नहीं है तो कर ही लेंगे। और इसमें क्या है, फाइव एक्सरसाइज में बताया भी कि spectrum से इजी हो सकता था, बी ऑप्शन का सही है, थर्ड वाला गलत है कि acceptance of Gandhi ji suggestion for inquiry into police excesses, क्या ये एक्सेप्ट कर लिया था क्या? कुछ सोचो, एक बार आपने पढ़ाया अगर ढंग से तब भी हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्या मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री से क्वेश्चन है, वितल, ये विटाल विध्वंसक, द फर्स्ट मंथली जनरल। अब देखो पहली मंथली जनरल ये कभी नाम आपने सुना नहीं होगा, spectrum के भी मैं कहता हूं कि भैया नहीं होगा, ये ईगो सेटिस्फेक्शन वाला ही क्वेश्चन है। और ये जो है आपका किसने, गोपाल बाबा वलंकर, इनका नाम सुना है आपने? चलिए ठीक। इसके बाद क्या हिस्ट्री ऑफ इंडिया कुल, अच्छा ये वाले क्वेश्चन जो है मैं कह रहा हूं कि ये नाम सुना नहीं सुना, ये वाला क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि ये आपके लिए ही नहीं है, ये ऐसे क्वेश्चन है जो सबके लिए नहीं है, 95% वालों के लिए टफ है ये वाले क्वेश्चन। तो इन ऐसे क्वेश्चन से बिल्कुल भी घबराते नहीं है और अपनी काबिलियत पे बिल्कुल भी संदेह नहीं करते हैं। समझ में आई बात? आगे बढ़ते हैं, इमोशन को कंट्रोल में रखते हुए आगे देखो, आपने पढ़ाई की, अच्छे से गाइडेंस लिया तो आपका कट ऑफ जरूर क्लियर होगा। एलिमिनेशन मेथड, ये सबका समावेश अपने अंदर लगातार आप मेरे साथ जुड़ के सारी जो स्किल्स हैं इसको डेवलप करना है, पढ़ाई से रिलेटेड सब कुछ, तब आपको कामयाबी मिलेगी और जरूर मिलेगी। ये चीज ध्यान रख लीजिए, लिख के रख लीजिए। गलतियों सीखते रहना है, गलतियां करनी है, खूब करनी है, लेकिन उसको एग्जाम से पहले सुधार भी करना है, ठीक। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन भी जो था हिस्ट्री ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री से, एडमिनिस्ट्रेशन का अगर देख लो कि हिस्ट्री ऑफ इंडिया के हिसाब से ये कुल, कुल व्याप और द्रोण व्याप ये किससे संबंधित थे, तो ये लैंड मेजरमेंट से रिलेटेड थे। अब जीएस पेपर थ्री में लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड दे रखा है, ठीक, एंशिएंट इंडिया से उन्होंने पूछ लिया, काफी टफ क्वेश्चन था ये वाला। अब देखिए कई सारे इंस्क्रिप्शन मैंने आप लोगों को बताए भी थे, किसने दिए हैं आप लोग को ये पता होना चाहिए, कहाँ पे लोकेटेड है ये भी पता होना चाहिए, ठीक। अब इन्होंने क्या किया, उठा के ये पूछ लिया, एक इंस्क्रिप्शन उठाया और बताओ, पूछा कि बताओ किस राजा ने करवाया था। अब इसमें देखो ग्लोरीफाइंग सेक्ट और ये काफी अच्छी अच्छी बातें हो रही थी, तो ये अशोका के द्वारा था और ये एनसीईआरटी की क्लास सिक्स्थ में दे रखा है, सिक्स्थ में, ठीक है। इसके बाद पार्लियामेंट्री, आप देखो पॉलिटी के हलवा क्वेश्चन, एकदम हलवा क्वेश्चन। एनसीईआरटी जो है आपकी Indian constitution and work, NCERT eleventh वाली, वहां से भी आप कर सकते हो। बाकी laxmikant अगर कर लो, कई बार कर लो, तो सारी चीजें ये सब हो सकती थी आप लोग की। इजी क्वेश्चन था। पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जो है B, government is responsible for the parliament and can be removed by it, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है कि वेलफेयर स्टेट का आइडियल, भैया ये क्वेश्चन तो मतलब क्यों ही पूछा गया, मैं ये नहीं समझ में आ रहा है। मतलब आइडियल क्या है, कहाँ पे दे रखा है भारतीय संविधान में, मतलब इसका आंसर देना चाहिए, ए होगा आंसर, ठीक है। आपका बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन laxmikant इसका सोर्स इंडियन पॉलिटिकल गवर्नेंस सब्जेक्ट था, बहुत ही ज्यादा, एक ही सोर्स को 10 बार रिवाइज करो, 10 सोर्स को एक बार पढ़ने, एक, एक चीज के लिए 10 सोर्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। बी आंसर इसका सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है। Constitution of India define its basic structure, सोचो यार इन टर्म्स ऑफ फेडरलिज्म, क्या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने किया है डिफाइन बेसिक स्ट्रक्चर को, कि ये जुडिशियल इंटरप्रिटेशन है केशवानंद भारती केस में। ये वाला क्वेश्चन काफी अच्छा था, कई लोग जो विद्वान हैं ये इसको जो है नहीं समझ पाए, गांधी और मार्क्सिज्म के कॉमन एग्रीमेंट पे। अब ये क्या होता है, जब आप कई बार पढ़ोगे गांधीयन की फिलोसफी समझोगे, मार्क्सिज्म की फिलोसफी समझोगे, दोनों को मैच करोगे और फिर समझ में आएगा कि भैया दोनों का ही एम क्या है, फाइनल गोल क्या है, स्टेटलेस सोसाइटी। गांधी जी बोलते थे कि भैया विलेज होनी चाहिए, the, the India lives in its villages, और विलेज जो है सेल्फ सफिशिएंट होने चाहिए, सब वो खुद ही उन अपना सब कुछ जीवन यापन सारा कुछ कर सके, उनको किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। मार्क्सिज्म भी ये बोलता था स्टेटलेस सोसाइटी होना चाहिए, समझ रहे हो बात? तो ये वाली चीज है। फिर in the context of India which one of the following characteristic appropriate characteristic है हमारे ब्यूरोक्रेसी की, ठीक है ना, कौन सा उपयुक्त चरित्र, अ, चित्रण है हमारे ब्यूरोक्रेसी का, ठीक। इंडियन पॉलिटिकल गवर्नेंस से रिलेटेड है, काफी इजी है। ये एक एजेंसी है, लोक नीति को कार्यान्वित करने वाला अभिकरण है। और देखो जैसे मैं आपसे कह रहा हूं ना कि एडमिनिस्ट्रेटिव की, की तरह से सोचो, उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है वो उसको पढ़ो, art and culture, ancient history, medieval history, सब जगह एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो, क्योंकि आपको उसी में काम करना है। अब उसने क्या किया, UPSC ने उठा के उसने ये बोल लिया कि बताओ अच्छा ब्यूरोक्रेसी किया, नौकरशाही किया, ये बता दो, एडमिनिस्ट्रेशन में तो आता ना पब्लिक में, तो <laughs> उसी को ही पूछ लिया उसने। तो क्या इसको आपने कभी पढ़ते समय ऐसा सोचा कि ये क्वेश्चन भी आ सकता है? अगर आपने सोचा है तो आप राइट ट्रैक पे हो, नहीं सोच पा रहे हो तो आप सीख लो, क्योंकि अब एग्जाम में टाइम है, सुधार कर लो, ठीक। Preamble of the constitution of India is a part of constitution but has no legal effect independently. अलग से प्रियम्बल के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन ऑडियो में फ्री वाले चैनल पे भी सब जगह दिया था मैंने, आप लोगों ने जरूर इसको सही किया होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। एसडीआर क्या है, रिजर्व ट्रांच, चलो इसने UPSC ने थोड़ी सी रियायत यहाँ पे दे दी कि रिजर्व ट्रांच कर दिया, नहीं तो गोल्ड ट्रांच होता तो हो सकता है यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो जाते, जैसे कि उसने क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट किया ना कोर एरिया को छोड़ के, ठीक है, तो वैसे मतलब इसको ना लिख के उसने बोल लिया। पहले एक बार इसने जैसे पकुई पूछ लिया था अरुणाचल प्रदेश में नेशनल पार्क का, तब भी लोग हो गए थे कंफ्यूज हो गए थे, पक्के पूछ लिया था, तो ये दूसरे नेम लोकल नेम कुछ और पूछ लेगा जो चल रहा है। अब आपने अगर इसको पढ़ा जाके बैकग्राउंड में तो यहाँ पे नेम दे रखा होगा दूसरा वाला, अच्छा फिर आपने दिमाग में सोचा अच्छा इसको ये भी कहते हैं। UPSC क्या है कि जो लेस नोन नेम है, ज्यादा कॉमन नेम वाले की जगह लेस नोन नेम को पूछ लेगा और क्वेश्चन बना देगा, ठीक। तो गोल्ड ट्रांच जो है क्या है, ये डी है आईएमएफ। ये अभी मैंने वीडियो डाल के पूरा समझाया भी था, बहुत इजी क्वेश्चन है, आसानी से कर लिया होगा आप लोगों ने। पार्ट फोर से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछा है कि बताओ उसके अंदर कौन कौन सी सारी चीजें जो है प्रोविजन जो है कंटेंट है पार्ट फोर्थ डीपीएसपी के अंतर्गत। अब डीपीएसपी तो नाम नहीं ले रहा है, अब लोग इसी में कंफ्यूज हो जाएं कि भैया पार्ट फोर क्या था, ठीक। पार्ट थ्री फंडामेंटल राइट्स है, पार्ट फोर जो डीपीएसपी है, पार्ट फोर ए जो है क्या है बताइए कमेंट करके, ठीक। तो इसका आंसर डी होगा। दे शैल बी इन्फोर्सेबल, क्या डीपीएसपी इन्फोर्सेबल है क्या? नहीं है, ठीक। इसके बाद फिर से देखो ये आपका जो है कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आ गया। इन्होंने यहाँ पे अब देखो आरपीए जो है आपका जीएस पेपर टू मेंस का सिलेबस क्यों कह रहा हूँ रटने के लिए, क्यों एक एक चीज लिंक कर पाओ, पढ़ो, उसी को तैयारी करो, मैं कहता हूँ। आरपीए देखो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, और इसका आंसर यहाँ पे डी है, ना पहला सही है ना दूसरा सही है। और आरपी अब देखो मेंस के हिसाब से पढ़ना स्टार्ट कर दो, जो ओवरलैपिंग है जीएस वन टू थ्री, ठीक, और फोर छोड़ देना, वर्ल्ड हिस्ट्री पेपर वन में छोड़ देना, बाकी सब कुछ सेम है, तैयारी करना स्टार्ट करो उसी हिसाब से। नाइनटीएथ क्वेश्चन पे हम लोग आ गए हैं। यहाँ पे पूछा गया प्रेसिडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, provides for the three session of the parliament. आज मतलब ये वाला जो है मैंने आप लोगों को शायद अभी बताया है, शायद आज सुबह ही ये बताया था मैंने कि साल में जो है पार्लियामेंट के तीन सेशन होते हैं और मैंडेटरी है, but it is not mandatory to conduct all three session. क्या ये सही है बताइए? ऑल थ्री बोल दिया है मैंडेटरी, बोल देता थ्री सेशन, अगर ऑल हटा देता तब तो सही हो सकता था ये, लेकिन ऑल थ्री सेशन ही ना ले। मतलब ये अगर आप वैसे भी कॉमन सेंस करो कि भैया हर साल मीटिंग हो क्योंकि आप जनता के प्रतिनिधि हो तो आपको बैठना चाहिए, तो आप फिर आप कहते हैं यार बैठना ही नहीं है, कोई जरूरी नहीं है, तो ऐसा क्या कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा देगा जो कि most organic law of the land है? नहीं ना, तो दूसरा वाला गलत हो गया तो ये गलत हो गया, तो आपका ये भी गलत हो गया, तो पहला वाला तो दोनों में ही है, तो एक बार थर्ड वाला और चेक कर लो। There is no minimum number of days that the parliament is required to meet in a year. क्या ये स्टेटमेंट सही है? यहाँ पे बस आप लोग को थोड़ा सा सोचने वाला था। हाँ ये है, मिनिमम नंबर ऑफ डेज नहीं है, बट उनको दो, किसी दो मीटिंग्स में जो है के बीच में छह महीने से ज्यादा का डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ये आप सीधी बात है, छोटी सी। ठीक, आगे क्या इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड है, आधार। आधार से बहुत ज्यादा प्यार है UPSC को, और इसलिए भी इस बार ये इंपॉर्टेंट हो गया था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आधार के जो एक्ट था उसको मनी बिल की तरह लाया गया था, और सेक्शन सत्तावन, और सुप्रीम कोर्ट ने इस पे जो है वो दिया था, एक निर्णय अपना दिया था, तो कई सारी चीजें बताई थी और इसीलिए फिर से इस पे क्वेश्चन बनाया गया। बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, दूसरा और चौथा स्टेटमेंट सही है और बाकी गलत है। ठीक, Rajya Sabha has equal power of Lok Sabha, कितना ये टेस्ट में भी इससे मिलता जुलता क्वेश्चन हम लोगों ने पूछा था और जो है जरूर आप लोगों ने सही किया होगा। बी ऑप्शन इसका सही है, अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक, दो लोग में अलग अलग अमेंड करने के लिए बोलता ना, ईच हाउस में अलग अलग पास होना जरूरी है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को, ठीक है ना, अमेंडमेंट एक्ट को। आर्टिकल नंबर कौन सा है बताइए, तीन सौ अड़सठ। समझ में आ रहा है कितनी बार बताया। एमपी लैड जो है कोरोना की वजह से बंद कर दिया गया, क्वेश्चन पूछ लिया गया। ठीक, डी ऑप्शन सही है, थर्ड वाला सही नहीं है। क्यों नहीं सही है? देखो ये मैंने कल परसों भी आपको फिर से बताया था कि एमपी लैड को जो है can not be carried forward to the next year. अरे यही तो सबसे बड़ा इसका क्रिटिसिज्म है, पांच साल मिलती है, पांच पांच करोड़ हर साल मिलता है। ठीक, अब क्या होता है कि जो इलेक्टेड होके आता है वो सारे काम यहाँ चार से पांचवें साल के बीच में कराता है, फिर अपने वो जो है वो पत्थर लगवाएगा कि देखो हमने अनावरण किया, हमने बनवाया, ये किया, तो ये सारा कुछ जो है इधर लगाएगा, इसीलिए ये वाला कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, इसलिए ऑप्शन डी होगा। थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत था। क्वेश्चन नंबर 94 पे हम लोग आ गए हैं। यहाँ पे देखिए simple question, most one of the most easiest question में से आ गया कि category of fundamental rights incorporate protection against untouchability as a form of discrimination, ये किसके अंतर्गत आता है? जैसे वो दे रखा है ना, राइट टू इक्वालिटी, ठीक, राइट, मतलब आपका जो है राइट टू आपका, इसमें कई सारे उन्होंने क्लासिफिकेशन कर रखे हैं फंडामेंटल राइट्स में, ठीक है, एक्सप्लॉयटेशन नहीं होना चाहिए जैसे तेईस और चौबीस में दे रखा है, फिर राइट टू रिलीजन वाले में जो है पच्चीस से अट्ठाईस तक दे रखा है, फिर माइनॉरिटी राइट्स के लिए जो है आपका उनतीस से तीस से दे रखा है, तो उसी तरीके से जो है चौदह से लेके आपका जो है ये अनटचेबिलिटी किसमें आता है आर्टिकल में, सत्रह में आता है ना कि नहीं आता है, ठीक, डी ऑप्शन इसका सही होगा। इसका नाइन्टी फाइव वाले में क्या India separation of judiciary from executive joined by, अब आर्टिकल नंबर मैंने आप लोगों को कई बार बताया था, पचास में है जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव, यानी कि न्यायपालिका और कार्यकारिणी एक साथ नहीं हो सकते, डायरेक्टली मेंशन्ड भी है, जीपीएसपी में आएगा, ठीक। इसके बाद जो है बजट में, अब देखो इंडियन पॉलिटी और इंडियन इकोनॉमी को जोड़ के भाई साहब ने क्वेश्चन बना दिया। बजट अगर किसी ने पढ़ा है और उसमें जो है बजट में ये कहा जाता है कि आपको मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट करना पड़ेगा, ये एफआरबीएम एक्ट के अंतर्गत आपका जो है बजट मैनेजमेंट और रेगुलेशन वाली बात थी। फिस्कल कंसोलिडेशन, फिस्कल डेफिसिट को कम करना है, इन सब पे आप क्या काम कर रही है गवर्नमेंट, कैसे क्या कर रही है, ये सब बताती है मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट में, और इसीलिए इसका सही ऑप्शन जो है वो है डी, ठीक, एफआरबीएम एक्ट के अंतर्गत है। और UPSC के मेंस को अगर आप पढ़ रहे हो सिलेबस तो आप इसको जरूर पढ़ते, ठीक है ना, इसलिए कह रहा हूं प्रीलिम्स की तैयारी तो कर रहे हैं हम लोग, लेकिन मेंस के सिलेबस से आपको बहुत सारी चीजें आसान है, क्योंकि उस हिसाब से पैटर्न भी है। पूरा वीडियो आपने देखा है अगर, बहुत ज्यादा जरूरी है, डेढ़ घंटे में आप पूरे जो है डेढ़ साल तक जो आपकी तैयारी करनी है उसका पूरा जो है निचोड़ है, तो आप समझ लो कि डेढ़ घंटे आपके लिए कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की बात क्या है कि भैया लिमिट करती है गवर्नमेंट को, ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट कुछ भी करने लग जाए, सरकार कुछ भी करने लग जाए, जो है आपका कार्यकारिणी कुछ भी करने लग जाए, इसलिए है डी ऑप्शन होगा। ये समझ के ऊपर है आपका कैसे करते हो। एनसीईआरटी जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क है उसमें पढ़ा होगा तो इसलिए आप लोग कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, fundamental right which of the following of the constitution of the India reflects the principle. अब देखो ये वाला थोड़ा सा वो है, फंडामेंटल राइट पढ़ा आपने, फिर आपने किसी जिसने पढ़ते समय कि यार अब उसने जब ये पढ़ेगा और ये भी अलग से उसने कहीं पे पढ़ा, कहीं पे इसका मेंशन हुआ, तो वो जब इन दोनों को इंटरलिंकिंग करेगा, यार क्या देखें क्या ये दोनों सेम है क्या, या फिर कौन सी चीजें कहां कहां मेंशन्ड है, जो यूडीएचआर में दे रखा है, जो एफआर में दे रखा है, ये कहां कहां रिफ्लेक्ट करता है कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब इंटरलिंकिंग अगर आप करोगे तो आप लोग का जो है इस टाइप के क्वेश्चन भी सही हो जाने लगेंगे, और जब ऐसे क्वेश्चन सही हो जाने लगेंगे तभी आपका करंट अफेयर भी इजी होगा, ठीक है। हार्ड तो है बट इस तरीके से गाइडेंस, इस तरीके से सोच और इस तरीके से करोगे तब मजा आएगा काम, ठीक है। तो इसमें जो है डी ऑप्शन है, तीनों ही होते हैं इसमें। नाइनटी नाइन्थ क्वेश्चन पे आ गए हैं। अभी नालसा वाला उससे रिलेटेड क्वेश्चन था आपका, नालसा की गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके आप लोग कर सकते हो इजिली। ये पर्सन विद एनुअल इनकम इसमें कंडीशन दे रखी है, इसका आंसर जो आपका ए है, ठीक। ऑल सीनियर सिटीजन तो है ना, देखो ये एब्सोल्यूट वाला दे दिया तो इसको भी आप कट कर सकते हो। ऑल सीनियर सिटीजन में तो भाई साहब जैसे धीरू अंबानी, जैसे आजकल रतन टाटा भी हैं, आप समझ हो ना, आपका थर्टी नाइन ए में फ्री लीगल एड है जिसको करने के लिए नालसा बनाया गया है, उसने कई सारी कंडीशन है कि किसको देना है। अब रतन टाटा जो है सीनियर सिटीजन है, उनके पास कितना करोड़ रुपया है, ठीक, अच्छा रुपया, ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं कि खराब है, तो क्या उनको ऑल आ गया तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया, ये ये गलत हो गया, ठीक, बी और डी, ए और सी में से आपको निकालना है, ठीक, दो तो दोनों में ही है, तो अगर आपने तीसरा वाला या फिर वन में से कोई एक निकाल लिया या फिर दो जब बच रहा तो आपको क्वेश्चन वाला अटेम्प्ट करना ही करना है, ठीक। आखिरी क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। ये देखो मिसलेनियस वाले में कितने डेक्लेरेशन, अच्छा टर्नोया डायलॉग कितनी बार बताया अभी मैंने कि ये ग्लोबल क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, ठीक, अब ये करेक्टली मैच्ड है तो तीसरा किसमें है, इसमें इसमें है, ठीक है। अब तीन तीन इसमें दोनों में है, अगर आपने वन वाला एक निकाल लिया तब भी आपका बन जाएगा काम कि है कि नहीं है। अगर आपने देखा कि वन वाला अच्छा ये सही है, फिर आप देखो चौथे वाला अंडर टू कोलिशन, अगर इसको आपने पढ़ा है, नहीं नहीं नहीं, तो आपने समझ में आ गया सी ऑप्शन का सही होगा, ठीक। तो इस तरीके से देखिए कंप्लीट हुआ आपके लिए फिर से, आप लोगों के लिए फिर से देखिए रिमाइंडर है, यहाँ पे इसका ऑप्शन क्या था, सी था। अब देखिए आप लोग के लिए एक रिमाइंडर फिर से 15 दिसंबर से हमारा फिर से जो है UPSC का 2021 के लिए पेड ग्रुप चालू हो गया है। जो भी चीजें मैंने इसमें आपको बताई है, एक रजिस्टर करिए। सुबह मेरा 6 बजे का करंट अफेयर जरूर देखिए, मैं खुद ही इसको करा रहा हूं क्योंकि करंट अफेयर की मैं तो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। करंट अफेयर पढ़ो, बेसिक से जोड़ो, अपने टेस्ट सीरीज दो, उसमें रोज डिस्कशन करो, आंसर जरूर दो, जो आंसर देगा वो सिलेक्शन लेगा, सीधी सी बात है, ठीक। क्वेश्चन खूब पूछो, आप मुझसे पूछो, मैं भी आपसे पूछूं, आप भी इंटरेक्ट करो, एक सामंजस्य बैठाओ। आपको सिलेक्शन लेना है तो आप लोगे। अब रिवर जो है, पानी जो अपनी जो है रास्ता खुद से बनाती है, वो ये नहीं देखती है कि सामने पहाड़ है, पहाड़ आएगा तो उसको भी काट के निकल जाएगी। ये, ये एटीट्यूड लाना है, ठीक। और आपका जो है ये करंट अफेयर रोज देखना है, रोज जो भी गाइडेंस बताता जा रहा हूं, मैप बुक रखो, एक एक चीज किसी ने भी यहाँ पे मेरा पूरे वीडियो में नोट्स बनाए हैं, जो मेन चीज मैंने बताई है वो करी है, तो प्लीज बता दीजिए, आप एक बार उसको नोट्स को मेरे साथ साझा भी कर सकते हो। नहीं तो हर सब्जेक्ट के लिए पेड ग्रुप में मैंने ऑलरेडी जो है foundational basic basic building exercise में मैंने बताया भी कि हर एक सब्जेक्ट कैसे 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 पढ़ना है, क्या ध्यान देना है। उसी सीरीज में ये वाला जो पूरा वीडियो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, ये प्रीलिम्स UPSC 2020 वाला, उससे रिलेटेड क्या ट्रिक्स हैं, कैसे करना, ऑब्जर्वेशन बेस्ड पूछता है, कैसे एलिमिनेशन मेथड है, ये सब कुछ इसमें बताया गया है। तो आप लोग हमारे साथ इसको नोट करिए, हमेशा जुड़े रहिए। फ्री ओनली करंट अफेयर वाला चैनल जो है और यूट्यूब पे उस पर आप लोग रहिए। सुबह करंट अफेयर देखिए 6 बजे, ठीक, दोपहर को एमसीक्यू वाली सीरीज में लाने वाला हूं। और आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो करंट अफेयर का है वो भी मैं आपको जरूर देता हूं रोज, ठीक, एक जो है जरूर मिलेगा वो। साथ ही अगर आप लोग पेड ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके जो है एडमिशन ले सकते हैं। पढ़ डालो यार, खूब पढ़ो, खूब पढ़ो, अपना सिलेक्शन ले कर रहो। हमारे साथ जुड़ के लोगे तो और अच्छी बात है, और ज्यादा आपका जो है आसानी से काम आसान करेंगे, सिलेक्शन निश्चित करवाएंगे, ठीक। ऑल द वेरी बेस्ट है, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं फिर।